सबको guruji की तरफ से और guruji का ये महीना चल रहा है मई, और guruji की कृपा रहे और guruji की पर अपनी असीम कृपा रहे, ऐसी प्रार्थना के साथ आज तो सत्संग करने का सौभाग्य मिला है। और मैं DR. ANIL AGARWAL हूँ दिल्ली से, और मैं मोर देन 25 ईयर से जुड़ा हूँ। और मैं चाहता हूँ कि जैसे हम सब लोग जुड़े और हम सब लोग guruji की कृपा ले रहे हैं, तो आप भी guruji की कृपा लें और guruji की मैं जो उनकी कृपा है वो महसूस करें। और उसके अंतर्गत यही एक्चुअली guruji के सिस्टम में सबसे बड़ी बात है ही इतनी कि आपको आ, म, म, आपको guruji की कृपा से सबको जो है यही मैसेज देना है और सबको जोड़ना है। ये भी वो कह रहा है इंक्रीज your sound.
हम्म।
तो सबकी जो इस guruji के उस जो तरीका है उसमें सबसे पहली बात यही है कि आप guruji की जो कृपा है उसको महसूस करिए और अपनी guruji की कृपा को महसूस करिए। और guruji की कृपा सबके लिए समान है, ये सबसे बड़ी बात है। जो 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 जब मैं मोर देन 25 इयर्स पहले 1993 में guruji से जुड़ा और मैं तो बहुत छोटा ही था, डॉक्टर होने की वजह से मेरे को एक्सेस मिली, जी की मेहर रहे और कृपा रहे। हमें ये बहुत अच्छा लगा कि वहाँ पे इतना बड़ा कौमी एकता ऐसी कोई जगह और नहीं मिली। अगर आपको कोई पता हो तो बताइएगा कि जहाँ पर सब हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, छोटा बड़ा अमीर गरीब एक साथ एक थाली में guruji के टाइम में स्ट्रिक्टली लंगर, अपने में देखो ना, अब guruji के टाइम में लंगर खाते थे। ये उनकी कितनी अद्भुत लीला है और सब ज़मीन पे बैठते थे। हाँ, तो मैं भी चाहता हूँ कि जैसे हम सबको जुड़ने का सौभाग्य मिला, हमें लगता है कि हमें लगता है कि आप सब ज़्यादा भाग्यशाली हैं कि आप guruji को भगवान रूप में देख रहे हैं और उनकी कृपा से guruji को भगवान स्वरूप में मान रहे हैं।
चल रहा सही चल रहा सही चल रहा।
तो आप सब पे बहुत guruji की कृपा है और ये बातें guruji बोल के गए हैं, ये ऐसे ही नहीं घट रही हैं। कि guruji के एक बार मैं गाड़ी लेके छोटे मंदिर से बड़े मंदिर बिठा के ले जा रहा था और guruji मेरे साथ आगे बैठे हुए थे और आईजी तिहाड़ जेल होते थे श्री अजय अग्रवाल, वो मेरी गाड़ी में पीछे बैठे थे। guruji उनको लेके जा रहे थे कुछ ब्लेस करने के लिए, शायद उनकी अपनी कृपा रही हो, तो guruji उस हिसाब से कृपा कर रहे थे। तो जब मैं चला रहा था गाड़ी तो बहुत फॉग था, <clears throat> बहुत आ, आ, बहुत ही ज़्यादा guruji की कृपा चल रही थी। और उनकी कृपा के अंतर्गत guruji ने जैसे ही मैं गाड़ी चला रहा था तो बहुत अंधेरा सा और फॉग था, तो मैं गाड़ी किनारे लेफ़्ट साइड में देख के चला रहा था। तो जब बहुत टाइम हो गया तो guruji ने मेरे से पूछा, भाई डॉक्टर क्या कर रहा है तू? तो मैंने कहा guruji यहाँ गुरु उनकी कृपा से जो है मैं लेफ़्ट साइड में जो मिट्टी पड़ी हुई है उसको देख के गाड़ी चला पा रहा हूँ। तो GURUji बोले GURUji की कृपा हुई और GURUji ने जैसे ही मैंने लेफ़्ट देखा तो वहाँ पे इतना फॉग था और हम सत्संग के आसपास थे, जो समागम है जो वहाँ पे राधा स्वामी का, तो उस पर जैसे ही हमने GURUji की कृपा देखी तो GURUji की कृपा से GURUji की कृपा से GURUji ने मेरे सिर पे हाथ मारा और GURUji बोले कि जहाँ तेरे को दिखाई नहीं दे रहा है यहीं से लाइनें लगेंगी और तू ये दिन याद रखेगा कि ये तू मेरे लिए गाड़ी चला रहा है। एंड आप बिलीव करिए संगत कि मैं जब जब वहाँ से निकलता हूँ और मेरे को ये बात ध्यान हार्डली पचास पचपन साठ लोग होते थे, तो मेरे को बहुत हंसी छोटा भी था बहुत उस ज़माने में, तो मेरे को बड़ी हंसी आई कि GURUji क्या बोल रहे हैं, यहाँ से लाइनें लगेंगी। जो बड़ा मंदिर था वही नहीं भरता था, छोटे मंदिर में भी जगह रहती थी, तो मेरे को बड़ा अजा लगा। तो देखो GURUji कैसे जानी जान है, भगवान है। GURUji ने फिर दोबारा सिर पे मेरे हाथ मारा, बोले हाँ मैं डॉक्टर जो कह रहा हूँ तू नोट कर ले, तू याद करेगा इस दिन को कि तू आज गाड़ी चला रहा है मेरे लिए। एंड आप देखिए मालिक की दया कि अब जो भी फंक्शंस और सत्संग होते हैं वहाँ पर, तो उस पर जो है GURUji की कृपा से कहते हैं कि GURUji हमारे, हम भाग्यशाली हैं, हम हम ग्रेटिट्यूड कर सकते हैं उनका कि हम GURUji का कृपा है कि हम उनसे जुड़ पाए और हमें GURUji सादे रखें और हम GURUji को ना भूलें और GURUji हमें ना भूलें। बस यही मेन कनेक्शन है और इसमें बहुत रिग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है कि आप पहले क्यों नहीं जुड़ पाए और अभी क्यों जुड़े। बहुत सारे लोग जो GURUji के टाइम के हैं, मैं उन्हें दस साल बाद, पंद्रह साल बाद देखता हूँ कि वो GURUji के मंदिर टकरा रहे हैं। तो आप उनकी कल्पना करिए कि वो दस पंद्रह साल पहले GURUji से बीस साल पच्चीस साल जुड़ के पहले GURUji की मेहर देखिए कैसे कृपा है और वो उनको भुला दिया GURUji ने। तो उनके बिना आप GURUji को याद ही नहीं कर सकते, आप GURUji को देख भी नहीं सकते, आप GURUji को मिल नहीं सकते। GURUji की बहुत सारी लीलाएं इतनी अद्भुत हैं। एक बार बहुत मे बी 93 94 में मैं जब punjab गया तो GURUji की कृपा थी कि कई बार बहुत कम संगत होती थी तो GURUji अपने हाथ से लंगर प्रसाद बांट रहे होते थे। तो मेरी शादी भी नहीं हुई थी, तो मैं गया, मैं भी बैठा था, तो GURUji ने पूड़ी बांटना शुरू किया और बांटते बांटते मेरे को लगा कि मैं थोड़ा सा यंग भी था, एक्टिव भी था, GURUji की कृपा थी, डॉक्टर होने की वजह से मेरे को एक्सेस थी। और ये तो बाद में समझ आया जो मैं सत्संग में शेयर करूँगा कि GURUji की तो परेशानी कोई थी ही नहीं। GURUji केवल आपको सेवा देते हैं, आप चाहे वो सबद चल रहे हैं, चाहे सत्संग चल रहे हैं, या मैं ये सत्संग कर रहा हूँ, I should be thankful, शुक्राना उनका, क्योंकि GURUji कहते थे जो सत्संग करेगा और जो सत्संग सुनेगा उन दोनों को मेरी blessing मिलने वाली है। तो पता नहीं मेरी क्या GURUji की मर्जी होगी कि मेरे को ये सौभाग्य और सत्संग करने का टाइम मिला कि जिसकी वजह से उनकी कृपा हम आप सब भी ले रहे हैं और हम भी ले रहे हैं। तो शुक्राना है, ये टू वे चैनल है GURUji से किसी को आप जोड़ते हैं तो ये आपका भी एसेट है और आप GURUji से कोई जुड़ता है वो उसका भी एसेट है। तो ये बहुत ही अद्भुत GURUji ने एक तरीका बनाया हुआ है हम सबको जोड़ने का और उनकी कृपा होने का, और GURUji की कृपा जो है सब पर बनी रहे। ये बहुत अद्भुत लीला है। और उस जो मैं बता रहा था कि वहाँ पूड़ियाँ थीं और उसमें जैसे ही बहुत सारे लोग आई एस और बहुत सारे अंकल वहाँ बैठे हुए थे, और उस उस बैठने में वो अंकल लोग जो है, जैसे मैंने देखा कि पूड़ी ख़त्म हो रही है, तो मैं बहुत GURUji से डे वन से बहुत दिल से जुड़ गया था। GURUji की भी बहुत कृपा थी, हमें सौभाग्य मिला GURUji के साथ रहने का, चलने का, उनके बेडरूम में जाने का एज ए डॉक्टर, और उनकी सेवा करने का, उन्हें इंजेक्शन, उन्हें दवाई देने का। और वो बाद में समझ आया कि GURUji की तो अपनी कुछ प्रॉब्लम है ही नहीं, GURUji तो लोगों के भोग ले लेते हैं। और जब GURUji ने ये दृष्टांत हमें दिखाया तो हमें लगा कि जो मैं सोच रहा था कि मैं GURUji को ट्रीट करने आता हूँ, तो बाद में लगा कि ये तो मालिक का शुक्राना कि वो आपको सेवा दे रहे हैं, GURUji की कुछ अपनी प्रॉब्लम है ही नहीं। और आप कल्पना कीजिए कि आप GURUji के आसपास अगर निकल भी जाते थे तो 10-15 दिन तक आपके हाथों और कपड़ों में फ्रेगरेंस रहती थी। और अगर आप उन्हें छू लेते थे या सेवा कर लेते थे, जैसे हम सबको सौभाग्य मिला, तो एक महीने तक आपके कपड़े आपके हाथों में फ्रेगरेंस रहती थी। तो आप कल्पना करिए कि GURUji की लीला कितनी अद्भुत है और वो कैसी निराली है कि वो कैसे आपको कृपा करते हैं। और वो पूड़ी मैं देख रहा था, मैंने एक दो अंकल से बोला जो सीनियर थे, punjab के थे, एक I R S थे, आई एस, कोई उठा नहीं तो मेरे से बासु बात रिकनेक्ट हो जाता है। तो GURUji की कृपा से मैं उठ के चला गया, क्योंकि GURUji को जुड़ने के लिए आपको बहुत सरल सहज बनना पड़ेगा। यहाँ कोई चालाकी स्मार्टनेस नहीं चलनी। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, न जाने कितने लोग हमने इस 30 साल 25 साल की अपनी ज़िंदगी में देखे कि जिनको GURUji ने बहुत स्नेह प्यार दिया, वो कहाँ चले गए यही नहीं पता। तो आप जुड़े रहें, ये बहुत कृपा है उनकी, उनका बहुत आशीर्वाद है। तो मैं, मेरे से रहा नहीं गया और मैं बिना इसके कि GURUji हमें डांटेंगे या क्या करेंगे, तुरंत GURUji के पास मैं बड़ा अपने को अजीब सा महसूस कर रहा था कि मैं क्यों आ गया, GURUji ने तो बुलाया नहीं था। लेकिन मैंने सो GURUji से मनी मन प्रार्थना की कि GURUji मेरे मन में तो केवल सेवा भाव है, मेरे मन में कोई दुख और कोई लालच या कोई आपसे ईगो नहीं है। और GURUji ने वो चीज़ पढ़ ली, आप देखिए, इसीलिए वो भगवान है। और जैसे ही वो दो पूड़ी मैंने देखी कि अचानक बढ़ गई, तो GURUji को वो दिखाना था कि वो अंतर्यामी हैं, वो क्या कर सकते हैं। और मैं वहाँ खड़ा रहा और पूड़ी लेके, और GURUji मेरे से बहुत सारी बात करते रहे। और बहुत सारे लोग जो ये परेशान थे, जो जाने के लिए GURUji के पास सेवा के लिए नहीं आ पा रहे थे या आना नहीं चाह रहे थे, वो बहुत ही अजीब सी आंखों से हमें देखने लगे। और उनको ये लगा कि डॉक्टर साहब कितने भाग्यशाली हैं कि GURUji इनसे बात कर रहे हैं और GURUji ने इनको बगल में ये सब दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ है जो GURUji बोलते थे कि आपको चार चीज़ें करनी पड़ेंगी। या तो आपको फिजिकल लेबर करना पड़ेगा, आप सत्संग में जाइए, कोई सेवा करिए, कुछ वहाँ पे अपनी बात रखिए, शांति रखिए, लड़ाई झगड़ा नहीं होने दीजिए, और कोई लंगर ना छोड़े, कोई वहाँ पे आवाज़ ना करे, या मॉरली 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 जो है, मॉरली आप जो है शांत रहिए। वहाँ पे कोई जल प्रसाद, लंगर प्रसाद, चाय प्रसाद मत छोड़िए, शब्द के बीच में ताली मत बजाइए और कुछ वो मत करिए। और आप जो है उसको बहुत सहजता से सारी परेशानियां भूल के मालिक के चरणों में, GURUji कल भी हैं, आज भी हैं और कल भी रहेंगे। इसीलिए GURUji अंतर्यामी हैं, इसीलिए GURUji विराजमान हैं। आप सबको बड़े दुख का मैं बात कहने जा रहा हूँ कि GURUji ने इसी इकतीस मई जो आने वाली है दो हज़ार सात में शरीर छोड़ा और वो अपनी फिजिकल फॉर्म से गए। लेकिन आप देखिए जो GURUji ने बोला था कि वो गुरुवार के दिन और <clears throat> Guru Purnima होगी उस दिन शरीर छोड़ेंगे, और वैसे ही हुआ। और जो पुरानी संगत है आप उनसे कंफर्म कर सकते हैं कि मे बी फरवरी और मार्च से GURUji ने बोलना शुरू कर दिया था कि जिसको मिलना है बड़ा माड़ा टाइम आने वाला है, जिसको मिलना है जल्दी मिला। GURUji ने कुछ लोगों को सेवा दी हुई थी, GURUji से मिलना बहुत असंभव था, बिना GURUji की मर्जी के आप जा नहीं सकते थे, अपने परिवार को भी नहीं ले जा सकते थे, और उनकी जब कृपा होती थी तभी आप जा सकते थे। तो आप शिक-, मैं जो मानता हूँ कि आप GURUji को अपने हर कार्य में, हर चीज़ में, मैं डॉक्टर हूँ, मेरा प्रमोशन हुआ, मैं सत्संग कर रहा हूँ, हर चीज़ में उन्हें thanks, शुक्राना देना शुरू कर दीजिए। किसी से मत उलझिए, किसी से, किसी की नहीं, GURUji के अलावा कोई नहीं है। GURUji अपने आप जानी जान है, उनको जो कहना होगा, जो करना होगा वो खुद बता देंगे। GURUji का इसीलिए कोई वकील नहीं है। GURUji कल भी थे, आज भी हैं और कल भी रहेंगे। ये सारी चीज़ें जो पुरानी संगत उनको पता है। GURUji बोल के गए हैं कि इससे ज़्यादा लाइनें लगेंगी, GURUji बोल के गए हैं कि मेरी कृपा उससे ज़्यादा बहेगी, GURUji बोल के गए हैं क्योंकि उस समय लिमिटेड लोग थे, लिमिटेड लोगों को तो GURUji को ज़्यादा लोगों को ब्लेस करना था। ये फिजिकल सेवा जो मैं बता रहा था उस तरह करिए, या मेंटली, जैसे कोई शब्द गाता है अंजू आंटी या बहुत सारे लोग और मैं सत्संग कर रहा हूँ, ये मेंटल सेवा है। मॉरली, मॉरली आप शांत रहिए, कोई कमियां मत निकालिए, ठंडी चाय, गर्म चाय, ठंडा प्रसाद, मिर्च प्रसाद मत करिए। या फाइनेंशियली, आप फिजिकली, मॉरली, मेंटली या फाइनेंशियली सेवा करिए। फाइनेंशियली में लाइक कहीं सत्संग हो रहा है, बड़े मंदिर में कुछ प्रोग्राम हो रहा है, उसमें जो सेवा कर सकते हैं आप फूलों की सेवा करिए, आप चाय प्रसाद की, आप जल प्रसाद की, आप जो सेवा कर सकते हैं फाइनेंशियली उस लंगर को बनाने में वो करिए। कहीं सत्संग है वहाँ जो कर सकते हैं करिए, कार पार्किंग में सेवा करिए, शूज़ में सेवा करिए। आपको किसी को दिखाने की ज़रूरत नहीं है। GURUji कितने दयालु हैं, इतने महान हैं कि वो बीच बीच में हम सबको दिखाते रहते थे कि तुम सब भाग्यशाली हो कि हम तुम्हें अपना रहे हैं, हम तुम्हें मान रहे हैं। हमारे पास अच्छी गाड़ी, अच्छी मोबाइल और अच्छी शर्ट आ जाती है तो हम ज़मीन से दो फुट नीचे या ऊपर उठ जाते हैं। और आप देखिए GURUji भगवान होते हुए इंसान रूप में हम सबको मिले और हम सबको ब्लेस कर रहे हैं। उन्हें लेना देना नहीं है कि कौन गरीब है, अमीर है, छोटा है, बड़ा है, कौन सी कास्ट का है, रिलीजन का है। इससे बड़ा कौमी एकता का दरबार अगर आपको पूरे वर्ल्ड में मालूम हो तो आप हमें बताइए। मैं बहुत हाईली स्पिरिचुअल हूँ, बट मेरे को तो आज तक GURUji के मंदिर के अलावा ये जगह नहीं दिखी। और उनकी कृपा देखिए कि इतने बड़े सिस्टम को कैसे चीज़ें, GURUji के टाइम में स्ट्रिक्टली पिन ड्रॉप साइलेंस होता था। आप पिन की आवाज़ भी सुन सकते थे। GURUji की मेहर देखिए, कृपा देखिए, GURUji को आपको रिझाना पड़ेगा, मनाना पड़ेगा। आपको ऐसा नहीं है कहीं सत्संग में गए आप कमियां निकाल रहे हैं, शब्द में कमियां निकाल रहे हैं, आपको कुछ मिलने वाला है। यहाँ पे आप कोई मार्केटिंग करने नहीं आए हुए हैं, GURUji को किसी की ज़रूरत भी नहीं है। आप सोच भी नहीं सकते कि ऐसे ऐसे एक्टर, ऐसे ऐसे दूरदर्शन के लोग और ऐसे ऐसे पत्रकार लोग GURUji से जुड़े हुए हैं या जुड़े थे कि जिनको अगर GURUji चाहे लेते तो पूरे वर्ल्ड में इतनी पब्लिसिटी हो जाती जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। बट GURUji ने कभी इस चीज़ को प्रमोट नहीं किया। GURUji ने जिसको चाहा उसी को बुलाया और जैसे GURUji ने चाहा वैसे ही चीज़ें घट रही हैं। हम सिर्फ उनकी कृपा मानें, कृपा करें। एक दिन GURUji बोलते थे कि पिन ड्रॉप साइलेंस रहता है डॉक्टर। तो मैं एक बार लिटरली उनकी GURUji का शुक्रिया, GURUji की कृपा, मैं यंग भी था, GURUji के हर काम में जब भी GURUji बुलाते थे, जहाँ जाते थे, जहाँ सब GURUji की कृपा देखिए कितनी अद्भुत है कि मैं एक दिन GURUji के पास पिन लगा के अपनी, और मेरे उस समय अल्सर लगे, बहुत मुंह में अल्सर थे, तो मैंने वो GURUji ने देखा वो पिन क्या है, और मेरे ब्लड पे, शर्ट पे यहाँ पे दो ब्लड के ड्रॉप थे, तो मेरे मुंह में बहुत ब्लड भरा हुआ था, मेरे अल्सर थे, मेरी वीआईपी ड्यूटी है, तो मैं बहुत दो तीन दिन से जगना पड़ रहा था और मेरे बहुत अल्सर हो जाते थे माउथ में। देखो मालिक क्या है, GURUji कहते थे कि लाखों लोग डॉक्टर मेरे पास आते हैं, ये बहुत छोटी बात है, मैं किस किस को देखता हूँ ये बड़ी बात है। तो GURUji की कृपा आप पर हो जाए, आप GURUji आपको देखने लगे, बस यही है कनेक्शन। आप किस अपनी हंसी से, अपनी लेबर से, अपने सत्संग से, अपनी सेवा से कैसे GURUji को मनाने रिझाने वाले हैं, ये GURUji जानते हैं। उनकी कृपा उसके बाद बरसती हुई नजर आएगी, यही आपकी GURUji की कृपा है। तो मैंने वो पिन लेके गिरा दी नीचे, और आप बिलीव करना संगत जी कि वो उस पिन की आवाज़ आई। और जैसे ही मैं पिन उठाने लगा, GURUji की मेरी शर्ट पे नज़र पड़ी, GURUji बोले अरे, एकदम छूने लगे। देखिए कितनी कृपा है मालिक की। गद्दी पे बैठे हुए थे। मैंने कहा GURUji ये ब्लड है, मेरे मुंह में अल्सर हो गए हैं। मैंने मुंह खोल के दिखाया। GURUji ने बस वो मिनटों में समझ, सेकंडों में समझ लेते थे कि क्या करना था। बोलते ही बहुत कम थे, वो इशारों में ज़्यादा बात करते थे। उन्होंने मेरे को बगल <clears throat> मेरी भी अल्सर से ब्लड आ रहा था और मैं बहुत परेशान था। दो तीन दिन से कंटिन्यूस देर तक जगना पड़ रहा था ड्यूटी, वीआईपी ड्यूटी की वजह से। मालिक की दया देखिए, कृपा करिए कि चाय पी मैंने, और थोड़ी देर बाद GURUji ने मेरे को बोला कि PUNjab से किचन में मिर्च आई हैं कुछ, तो अच्छी अच्छी बड़ी मिर्च कुछ फ्राई करके ला। तो मेरे को लगा GURUji की सेवा है, GURUji का काम करना, भगवान का काम करना, तो आदमी कितना अद्भुत और कितना अच्छा समझता होगा। आप उनकी कृपा को महसूस करिए। और उस कृपा के अंतर्गत मैं गया, मैंने किचन से बहुत अच्छी मिर्चें फ्राई की और मैं उसको लेके आया। GURUji उस कटोरी को देखते जा रहे हैं और हंसते जा रहे हैं, अपने को समझ नहीं आया। जैसे ही मैंने GURUji को दी मिर्च, वो GURUji और मैं बैठने लगा बगल में। GURUji बोले बैठता कहाँ है, ये खा मिर्च। मैंने कहा GURUji मैंने आपको बताया मेरे माउथ में अल्सर है और मेरे इतनी प्रॉब्लम रहती है और इतना ब्लड है। GURUji बोले डॉक्टरी मत कर, जो कह रहा हूँ वो कर। और आप बिलीव करना कि मैंने वो मिर्च खाई, लोग बताते हैं मैं रोता जा रहा था, मिर्च खा के मैं कटोरी रख के आया और जैसे ही आ गया तो GURUji बोले कल्याण कीता। उसके बाद मैंने लंगर किया। लंगर करने के बाद मेरी एक हैबिट थी कि मैं जो है हाथ ज़रूर धोता था, मेरे को टिश्यू पेपर से पूछना अच्छा नहीं लगता था और अब भी यही है। तो मैं अब जैसे ही वॉशरूम गया, इतनी देर में GURUji चोले में सिर्फ संगत जी पाँच से साढ़े छः शाम को GURUji कुछ लोगों को बुला लेते थे और बहुत सारा डैशिंग सा नाश्ता और बहुत सारा प्रसाद और ज़मीन में बैठते थे। फ्लोरोसेंट कपड़े, कुर्ता पजामा, शर्ट पैंट पहनने का GURUji को शौक़ था और ब्रेसलेट और बहुत अच्छी घड़ियाँ पहनने का शौक़ था GURUji को, और बहुत ही वैरायटी ऑफ फ्रेगरेंस उनके अंग प्रत्यंग से आती रहती थी। और इतना सुंदर शरीर और GURUji की जो आभा आप स्वरूप में देखिए, उसकी आप कल्पना नहीं कर सकते कि GURUji कैसे दयालु हैं, कैसे कृपा करते हैं। और वो GURUji सबके हैं, ये कितनी बड़ी बात है। और GURUji बहुत सारी चीज़ें ये सब करके पाँच से साढ़े छः के बाद साढ़े छः बजे डॉट अपने बेडरूम में चले जाते थे। और साढ़े छः बजे जब नहा के उस चोले में जिसमें आप GURUji के स्वरूप देखते हैं संगत जी, तो वो सात बजे जब आते थे उसके बाद GURUji सब पर अपनी नज़रें डालते हुए और गद्दी पे उनके दुख और चीज़ों को समझते हुए गद्दी पर बैठ जाते थे। <clears throat> और फिर सात से नौ में ये सबद GURUji के चलते थे और चाय प्रसाद आपको और जल प्रसाद मिलता था। और नौ बजे GURUji फिर कमरे में जाते थे और अपने कपड़े चेंज कर लेते थे, ये चोला चेंज कर लेते थे और कपड़े पहन के, फ्लोरोसेंट कपड़े, शर्ट पैंट पहन के आ जाते थे GURUji. और उस समय जो नौ बजे के बाद GURUji कहते थे बहुत पूजा करने की ज़रूरत नहीं है भगवान को पाने के लिए, GURUji को पाने के लिए, इसीलिए सात से नौ केवल सत्संग होता था, <clears throat> सॉरी सबद चलता था और जिसमें GURUji चोले में बैठते थे। और नौ बजे के बाद GURUji जैसे मैंने सत्संग किया या और किसी ने सत्संग किया और मेरे को शुक्राना मेरे कि GURUji ने ये इज्जत बख्शी। जब शुरू शुरू में मैं ये सत्संग करता था तो मेरे को बड़ा अजीब लगता था, क्योंकि कुछ लोगों को लगता था जैसे मेरे को GURUji ने कुछ रखा हुआ है पैसों से और मैं सत्संग कर रहा हूँ। तो एक दो लोगों ने बोला भी ऐसा, मेरे को बड़ा ख़राब लगा। अरुण अग्रवाल जब आए वहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट थे होटल्स ग्रुप के, तो उन्होंने मेरे से पूछा कि तेरे को कितने पैसे मिलते हैं। तो मैंने GURUji से बताया कि GURUji ये तो इस तरह बोलते हैं। GURUji बोले नेक्स्ट टाइम जब आए ना तो इससे बोलना जो तुझे मिलता है वो इसे मिलने लगे। और नेक्स्ट टाइम फिर उन्होंने पूछा, देखिए कैसे हैं भगवान, सारी चीज़ें डिज़ाइन करते हैं GURUji, सारी चीज़ें GURUji की कृपा बीच बीच में हट जा रहा है, GURUji की कृपा महसूस करिए कि GURUji कितने दयालु हैं। और उसके बाद बहुत सारे राजा रेड्डी अपनी वाइफ के साथ कुचिपुड़ी डांसर या हम या हेमा मालिनी जी को सौभाग्य मिला डांस करने का GURUji के सामने।
नेटवर्क भी बीच में फ्लक्चुएट हो गया थोड़ा।
और GURUji की मेहर देखिए कि मैं सत्संग करता था तो जब दूसरी बार वो अरुण अग्रवाल साहब आए तो मैंने GURUji ने जो कहा था, मैंने GURUji की तरफ देखा, मैं फिर सत्संग कर रहा था GURUji के बगल में खड़े होके, तो उन्होंने बोला कि पक्का जो है तुम यहाँ के, तो मैंने कहा जो मेरे को मिलता है वो आपको भी मिलने लगे। तो GURUji की मेहर देखिए कि वो आज तक जुड़े हुए हैं मेरे साथ, कई जगह ऑल ऑल ओवर इंडिया में कई जगह टकराए, इवन हम लोगों ने रूम शेयर किया। तो कैसे हैं GURUji, कैसे यहाँ पे GURUji कहते थे कि सब चीज़ प्रैक्टिकल है डॉक्टर, नथिंग is कि हो गया या नहीं होगा, या everything is by choice, everything is designed by Guruji. यहाँ पे कोई चीज़ ऐसे नहीं है हो जाएगा, कर देंगे, हो गया, कर दिया। यहाँ पे होना ही है, guruji की कृपा होनी ही है। आप guruji से जिस रूप में जैसे भी जुड़ जाइए, आपको ज़रूरत नहीं है रिग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है guruji से कल क्यों नहीं जुड़े, ज़रूरत नहीं है कि आप छोटे हैं, गरीब नहीं है कि आपके पास पैसे नहीं है। ये वो जगह है जहाँ पर आपको चाय, जल प्रसाद, लंगर प्रसाद सब फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। आपको वहाँ की blessing मिलती है, वहाँ की एम्बियंस मिलती है। guruji आपका मन, आपका सोचने की शक्ति बड़ी करते हैं, आपकी प्रॉब्लम को छोटा करते हैं। धीमे धीमे आपको उसके शब्दों से, सत्संग से या guruji की कृपा से, blessing से, ड्रीम से आपकी परेशानी दूर होते नजर आएगी। ये मैं विश्वास के साथ आप सबके साथ इतने सालों का एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ। और guruji की मेहर देखिए, कृपा देखिए, जैसे ही वो मैं हाथ धो के आया, जो मैं बता रहा था खाना खाने के बाद मेरे अल्सर थे जिस दिन, मैंने अंदर मैं शीशे में देखने लगा एकदम को, और guruji इस बीच में बदल के कपड़े सीटी पे बैठ गए थे सामने अपने बेडरूम से आके, और बाई चांस मालिक की दया देखिए कि बाथरूम जरा सा खुला रह गया, और मैंने जैसे ही देखा तो I was shocked in the शीशा, जो मिरर था वहाँ पे बाथरूम में, कि मेरे एक भी अल्सर नहीं था। जो मैं जीवन से परेशान था कि अगर मैं टाइम से सोऊं नहीं, जगूं नहीं, स्ट्रेस में आऊँ तो मेरे अल्सर हो जाते थे। वो guruji ने वो मिर्चें खिला के मेरे अल्सर गायब कर दिए। और मेरी जैसे ही guruji पर नज़र पड़ी तो मेरे को बड़ा ख़राब लगा। जैसे ही मैं बाहर आया तो guruji बोले, डॉक्टर तू अंदर चेक करने गया था? मैं हंसने लगा, क्योंकि guruji जानते थे मैं बहुत सहज हूँ, सरल हूँ, इसलिए उन्होंने मालिक ने इतनी हमें सेवा बख्शी। और guruji की कृपा देखिए, आशीर्वाद समझिए उनका, कि मैंने कहा guruji नहीं, मेरी नज़र पड़ गई, सॉरी, मैं तो हाथ धोने जाते ही हूँ खाने के बाद, सबको पता है, और मैं मेरी नज़र पड़ गई। guruji बोले देख ले, यहाँ डॉक्टरी नहीं चलती, ब्लेस की था तेरे को जीवन में मैं लेट हो जाऊं, मैं ड्यूटी में कभी नाश्ता मिलता है नहीं मिलता है, ऐसी डॉक्टर्स की ड्यूटी है। आप बिलीव करना वो दिन और आज का दिन कोई रिलेशन नहीं रह गया। कैसे हैं भगवान, कैसी है कृपा उनकी। आप उनकी मेहर देखिए, उनकी कृपा देखिए कि कैसे वो बरसाते हैं। वो लोगों को जाके भी ब्लेस करते हैं, लोगों को बुला के भी ब्लेस करते हैं, लोगों को देखते हैं। बात वहीं पर है जो guruji ने बोली, वो पकड़ने की बात है कि लाखों लोग यहाँ आते हैं, ये बहुत छोटी बात है। guruji कहते थे मैं किस किस को guruji कहते थे कि मैं किस किस को देखता हूँ, ये बड़ी बात है। तो हम सब भी कुछ कर ऐसा कर चलें संगत जी कि guruji हमें देखने लगे, बस यही है कनेक्शन। आपको कहते हैं ना, एक साधे सब सदे। guruji की कृपा और मेहर देखिए कि कैसे guruji की कृपा होती है कि आप उस मेहर को, उस कृपा को महसूस करिए। हम समझ आए वो, वो वाईफाई गलत हो। हाँ जय guruji, सॉरी थोड़ा कनेक्ट, इंटरनेट कनेक्शन की वजह से डिस्टर्बेंस हुआ। तो आप देखिए guruji की कृपा कितनी अद्भुत है कि वो किसी को बुला के कैसे भी <clears throat> वो आपको ब्लेस करेंगे और guruji की कृपा आपको महसूस होने लगेगी। उनकी कृपा बहुत ही निराली मैं एक SATSANG शेयर करता हूँ कि मैं मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज में टीचिंग कर रहा था और जैसे मैंने बताया कि GURUji से मिलना बहुत आसान नहीं था, तो GURUji से परमिशन लेनी पड़ती थी।
चल रहा है।
तो आपकी कृपा और महसूस करिए, वाईफाई बंद करना था, आपकी कृपा देखिए, GURUji की मेहर देखिए कि क्या है कि उनको मैंने वो नारंग जो अस्थाना साहब थे वो डीन के पीएस थे, डीन साहब भी हमारे डॉक्टर के के जैन GURUji के पास जाते थे और उनसे मैंने GURUji से परमिशन ली।
हम्म।
तो GURUji की मर्जी होती थी, जब बुलाएंगे तभी आप किसी को ला सकते थे। तो एक दिन GURUji ने बोला ठीक है तू लेके आना। तो GURUji कई बार अपने हाथ से लड्डू प्रसाद, हलवा प्रसाद और बहुत सारी अच्छी वैरायटी ऑफ चॉकलेट टॉफ़ियाँ बांटते थे। और GURUji की मेहर देखिए, कृपा देखिए कि कैसे अद्भुत थी कि जिस दिन मैं अस्थाना साहब को लेके गया, GURUji अपने GURUji के हाथ उंगलियां हम सबसे डेढ़ गुना बड़ी और इतनी सुंदर, इतनी सुंदर कि उसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। और GURUji अपने हाथ से ऐसे वो हलवा प्रसाद देते थे, उसमें देसी घी टपक रहा होता था और वो एक हाथ से देते थे, आपके दोनों हाथों में नहीं आता था। और एक टिश्यू पेपर मिलता था, वो हलवा प्रसाद वहीं खाना होता था। और उस टिश्यू पेपर से कल्पना करिए आप GURUji के टाइम की, और आप महसूस करिए कि आप GURUji के साथ बैठे हुए हैं। और आप GURUji की कृपा देखिए, GURUji की कैसी फ्रेगरेंस महसूस करिए। GURUji की कृपा से वो अस्थाना साहब जैसे ही गए, मैं GURUji से इंट्रोड्यूस कराता, इससे पहले GURUji ने वो प्रसाद उनके हाथ में रख दिया और वो प्रसाद इतना दिव्य होता था कि GURUji की कृपा से उन्होंने खाना शुरू किया। और उनकी वाइफ, उन GURUji का, GURUji कहते थे जिसको मेरे को कृपा करनी है उसको मैं सुमति देता हूँ और जिस पर कृपा नहीं करनी उसको मैं कुमति करता हूँ। तो वो मेरी निगेटिव चीज़ें देखता है और जिस पर कृपा होनी है वो GURUji की पॉजिटिव चीज़ें देखता है। तो अस्थाना साहब को GURUji ने इशारा किया, बगल में खड़े हो गए, बट उनकी वाइफ देखने लगी कि कैसे गुरु हैं, डॉक्टर साहब कहाँ ले आए, ना यहाँ पे चंदन लगाया है, ना माला डाली है, GURUji सिल्क का कुर्ता पहने हुए थे और चोला पहने हुए थे। और GURUji ने सबको प्रसाद दिया। GURUji जानी जान है, आपको कोई काम देते थे उनकी नज़र पूरी रहती थी। और GURUji की कृपा देखिए कि GURUji की कृपा से उन्होंने जो है अस्थाना साहब को जैसे ही प्रसाद खत्म हुआ, GURUji ने इशारा किया कैसा है, तो उन्होंने बोला बहुत अच्छा है। GURUji ने और प्रसाद उनको दे दिया। मैं खड़ा होके वहाँ देख रहा था, उनकी वाइफ ने पीछे इशारा किया, मैं पीछे गया, उनकी वाइफ बोली डॉक्टर साहब ये इतना हलवा खा गए हैं, आपने बताया नहीं इनको कि डायबिटीज़ है। और मैं देख रहा हूँ कि देखो GURUji कहते थे कि आदमी कितना निमाना है, कितना कितना मैं अपने को होशियार समझता है कि यहाँ किसी को कुछ देना नहीं है, फिर भी शुक्रिया अदा नहीं करता, फिर भी thank you नहीं करता, फिर भी ग्रेटिट्यूड नहीं करता। ये हम सब लोगों के लिए भी लेसन है। और आप देखिए उनकी वाइफ जीवन में ट्रीटमेंट करा लिया उनका, मेडिकल कॉलेज में वो रहते थे तब उन्हें चिंता नहीं हुई, लेकिन एक जगह जाके जहां उनके हस्बैंड जो डॉक्टर्स के बीच में रहते थे उसके बावजूद वो खा रहे हैं और स्वस्थ महसूस कर रहे हैं, उनके चेहरे पे ओज और तेज दिख रहा है। इतनी देर में GURUji ने उनको तीसरी बार बुलाया और बोला कैसा है प्रसाद, तो हम वो अस्थाना साहब बोले बहुत अच्छा। तो GURUji ने तीसरी बार रख दिया। अब आप देखिए प्रभु की लीला और GURUji की कृपा कि उन्होंने प्रसाद खाना शुरू किया, उनकी वाइफ से रोका नहीं गया, उनकी वाइफ आगे आ गई और उनको रोकने लगी। और मैं GURUji के बगल में पैर दबा रहा था। GURUji से बोली कि डॉक्टर साहब से, डॉक्टर साहब ने आपको बताया नहीं इनको डायबिटीज़ है, आपने इनको इतना सारा प्रसाद दे दिया। GURUji बोली कि Guruji बोली, guruji बोले कि I am sorry. बहुत ही मंद मुस्कान बच्चे की तरह guruji करते थे। वह बोले I am sorry, doctor साहब ने हमें बताया नहीं, कोई नहीं, तुम कल जो है टेस्ट करा के आना। guruji सातों दिन बैठते थे। वो आप देखिए मालिक की दया और कल्पना, हम तो जान गए थे कि guruji क्या कर रहे हैं। अस्थाना साहब ने प्रेम पूर्वक तीसरी बार भी प्रसाद खाया, टिश्यू पेपर से हाथ पोंछे और वॉशरूम गए और सारी दवाई फ्लश कर गए। guruji ने मेरी तरफ इशारा किया कि भाई ये समझ गया है ये कहाँ आया है। और अस्थाना साहब से पूछा भाई फ्लश क्यों कर दी दवाई? बोले guruji मैंने अपने जीवन में पाँच पचास ग्राम मिठाई नहीं खाई और मैं कम से कम चार सौ से साढ़े चार सौ ग्राम ये तीन बार जो आपने हलवा प्रसाद दिया है खा चुका हूँ और मैं अपने को बहुत ही लाइव और चैतन्य महसूस कर रहा हूँ। ये मेरे को डायबिटीज हो ही नहीं सकती, इसीलिए आज और अभी से मैं दवाई खाना बंद करता हूँ। क्या है guruji, कैसे लोगों की मति पे बैठ जाते हैं, कैसे लोगों को, आपको एक बार में guruji की blessing मिलनी है, सौ बार में मिलनी है या नहीं मिलनी है, हमें लगता है हम सब स्वतः जिम्मेदार हैं। हमने guruji को कितना माना है, गुरु कितना उन्हें सराहा है, कितना उन्हें साधा है, इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि हमारी guruji पे कितनी आस्था है कि guruji की कृपा कैसे आप पर होने वाली है। आप देखिए दूसरे दिन वो आंटी जो उनकी वाइफ इतनी डॉक्टरी कर रही थी, <clears throat> वो जब टेस्ट करा के आई, मंदिर के समय से पहले ही पहुंच गई और जैसे ही guruji गद्दी पे पहुंचे उनके चरणों में लिपट गई और बोली you are God, nothing more nothing less. मेरे हस्बैंड जो अट्ठाईस तीस साल से डायबिटीज़ थी, मैं ज़िंदगी में डॉक्टर साहब को नहीं भूल सकती कि उन्होंने जो है एक बार में आके guruji हंसने लगे, कहते यहाँ डॉक्टरी नहीं चलती, यहाँ यहाँ भगवान की कृपा चलती है। और वो report to the best of my knowledge, fasting, PP, blood haemoglobin, glycosylated haemoglobin और यूरिन, सारी टेस्ट नॉर्मल। आप देखिए कैसे guruji कृपा करते हैं। आप शुक्रिया अदा करिए जिन्होंने guruji से आपको जोड़ा, आप शुक्रिया अदा करिए guruji का कि guruji ने आपको जोड़े रखा। आप शुक्रिया करिए अपनी मति का, अपने मन का, अपने का कि आप guruji से जुड़े हुए हैं। बस यही बहुत बड़ी guruji से एक तार है। आप उसमें कोई रिग्रेट मत करिए, आप उसमें कोई दुख मत करिए और आप guruji को सिर्फ मानते रहिए। आप guruji को बहुत सारी चीज़ें मैं शेयर नहीं कर सकता कि guruji ने ज़िंदगी में कैसे कैसे लोगों को अद्भुत लीलाएं दिखाई, अद्भुत काम किए। आप guruji की कल्पना भी नहीं कर सकते। एक बहुत ही जॉली मूड में मैं एक अच्छा SATSANG शेयर करता हूँ। <clears throat> मैं एल एन जी पी हॉस्पिटल में था तो guruji कई बार <clears throat> आ जाते थे और guruji इंडिया गेट कुछ संगत को आइसक्रीम खिलाने ले जाते थे। और guruji की मेहर देखिए, कृपा देखिए कि चार पांच लोग होते थे, मेरे पास जैन गाड़ी थी और guruji तीन लोगों को जब वो आइसक्रीम खा लेते थे तो guruji मेरे से कहते थे तू पैसे दे। तो मेरे को बड़ा ख़राब लगता था, मैं अनमेरिड हूँ और इतने बड़े बड़े लोग और guruji मेरे से पैसे दिला रहे हैं। हार्डली हंड्रेड, हंड्रेड टेन और ट्वेंटी रुपीज़ की आइसक्रीम आती थी पांच लोगों की उस समय। बट मालिक की दया देखिए, किसको सेवा देनी है, किससे सेवा लेनी है, उनको पता है, वो, वो दयालु हैं। हम अपने हिसाब से guruji से बातें ना करें, हम अपने हिसाब से GURUji से ना मांगें, GURUji से प्रार्थना करें कि जो उन्हें अच्छा लगे वो वो करें, वो हमारे लिए कृपा करें, वो ज़्यादा बड़ी बात है। ऐसे ही GURUji ने नेक्स्ट टाइम किया और मेरे को फिर पैसे देने पड़े आइसक्रीम के, तो मेरे को बड़ा ख़राब लगा। मैं हॉस्टल में रहता था, तो मैंने सोचा अब तीसरी बार मैं आइसक्रीम खाने ही नहीं जाऊँगा। तो GURUji से बात हुई तो GURUji बोले कि भाई, मैंने GURUji से कहा कि मेरे को तो जुकाम है। GURUji बोले कोई नहीं, आज तेरा आइसक्रीम से जुकाम ठीक होगा। और GURUji फिर मेरे को जाना पड़ गया। GURUji की बात आप काट नहीं सकते थे। मैंने एक अंकल को धीमे से हाथ से ऐसे पकड़ सा लिया, मेरे को लगा इन अंकल से मैं आज ज़रूर से पैसे दिलवाऊंगा, क्योंकि हॉस्टल का फार्मूला है, एक बार कोई पैसे देगा, एक बार दूसरा और तीसरी बार कोई और। बट देखिए GURUji क्या दयालु हैं, उन्होंने क्या सेवा आपसे लेनी है, क्या आपको blessing दे रहे हैं, वो बाद में समझ आता है। ये GURUji का स्पिरिचुअल अकाउंट है। जैसे हम बैंक में दस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये, हज़ार रुपये, पाँच हज़ार, एक लाख, एक करोड़ रुपये डालते हैं, सारे पैसे जुड़ते रहते हैं। ऐसे ही ये स्पिरिचुअल अकाउंट है। आप GURUji के सिस्टम में जो भी कुछ कर पा रहे हैं वो आपकी जर्नी में सब अकाउंट हो रहा है। इवन आप परेशान मत होइए कि आपको वो काम समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है। आप GURUji की कृपा महसूस करिए, आपको GURUji की वो अकाउंट, वो कृपा उस दिन ज़रूर महसूस होगी जिस दिन आप सबसे ज़्यादा ज़रूरत में होंगे। जिस समय, जिस दिन आपको GURUji की एक्चुअल ज़रूरत होगी, GURUji आपको वहाँ खड़े मिलेंगे, GURUji आपकी वहाँ पे रक्षा करते हुए मिलेंगे। आपको ऐसा भाव पैदा रखना है, आपको ऐसा GURUji से अपना नाता जोड़ना है, ऐसी GURUji की कृपा महसूस करनी है। तो तीसरी बार जैसे ही GURUji ने सब अंकल को भेज दिया कार में और मेरे से बोले पैसे दे डॉक्टर। मैं कहा GURUji मैं पैसे नहीं दूंगा आज। मैं सीरियस हो गया, देखिए मैं बच्चा ही था, और मैंने उस आइसक्रीम वाले से बोला कि ये मेरे गार्जियन हैं तो उनसे पैसे लो। GURUji बोले, GURUji बिल्कुल फ्रेशन कपड़े, शर्ट और पैंट पहन के, पतलून, बहुत ही डैशिंग, मतलब फंटास्टिक। मेरे को कल्पना और अपने ओज और अपने ध्यान में ये बात ध्यान आती कि GURUji ना जाने कितनी शादियों में गए, ना जाने कितने सत्संगों में गए, बट मेरे को याद भी नहीं आता कि कोई व्यक्ति GURUji से मिल के GURUji को भूल पाया हो। GURUji की इतनी अद्भुत छटा, इतना अद्भुत स्वरूप, इतना अद्भुत ओज, आप इवन आज वो स्वरूप से GURUji के बात करिए जो GURUji कह के गए हैं कि मन में आप ध्यान करिए। तो आजकल हम बेशक मंदिर नहीं जा पा रहे हैं उनकी ड्यू टू रीजंस, आप उनको मन में याद करिए, घर पे याद करिए, जो bade mandir की गाइडलाइंस हैं वो उनको फॉलो करिए, जो सरकार की गाइडलाइंस हैं उनको फॉलो करिए। आप उसमें जिद मत करिए, आप उनकी कृपा को महसूस करेंगे। आप आज देखिए मैं सत्संग कर रहा हूँ, ये GURUji की कृपा है। आप सत्संग सुन रहे हैं, ये GURUji की कृपा है। और GURUji की ए, मैं, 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 उसकी दया को, उनकी कृपा को ऐसे महसूस करिए, सरलता से, सहजता से मानिए। GURUji बहुत सरल हैं, तो आपको भी उनसे जुड़ने के लिए बहुत सरल होना पड़ेगा। यहाँ पे कोई स्टाइल और वो बातें नहीं चलने वाली।
Guruji सबको स्कैन कर देते हैं। Guruji कहते थे जो तेरे को मंदिर तक लाया है उसका शुक्रिया, गेट तक, गेट के अंदर क्या होगा वो Guruji की मर्जी है। एंड बिलीव करिए, ये घटना आज तक घट रही है, ये घटना आज तक चल रही है। इस घटना को कोई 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 भी दूर नहीं कर सकता। Guruji ने जो कह दिया, जो Guruji ने कर दिया, वो चल रहा है। Guruji कृपा को महसूस करिए, आप उसमें रिग्रेट मत करिए, उसमें कमियां मत निकालिए। आप उस पानी के साथ, उस कृपा के साथ बहते रहिए और आपको Guruji अपने आप जो देना है, जो करना है वो करेंगे और उनकी कृपा को आप महसूस करेंगे। तो तीसरी बार जैसे ही मैंने Guruji को बोला कि मैं पैसे नहीं दूंगा, Guruji बहुत सीरियस हो गए। Guruji बोले मेरी जेब में पैसे नहीं है, तू चल मैं मंदिर में चल के पैसे देता हूँ। मैं कहा नहीं, वो आइसक्रीम वाले को बोला। Guruji ने एकदम मैंने देखा कि आसमान की तरफ हाथ किया और हाथ करते ही Guruji के हाथ में एक सौ का नोट आ गया और बहुत फ्रेगरेंस, और Guruji का चेहरा बदल गया। मैं बहुत मायूस हो गया क्योंकि Guruji बहुत स्ट्रिक्ट थे, किसी को भगा देते थे कि अब दस साल मत आना, पंद्रह साल मत आना, आप मिलना ही नहीं जीवन में आप। तो मैं बहुत डर गया। मैंने Guruji को एकदम, Guruji ने इशारा किया, मेरे से पेन मांगा और उसमें blessing always लिखा और उस आइसक्रीम वाले को दे दिया। और उसको क्या कृपा की Guruji ने, Guruji जानते हैं। और मैंने जब पेन लौटा रहे थे Guruji मेरे को, तो Guruji की इवन सांसें तेज़ चल रही थी। मैंने Guruji को बोला सॉरी Guruji, मैंने थोड़ा गलत काम किया। Guruji बोले नहीं, तेरी ये सेवा थी, तेरे को ये करना था, आज मेरे को इसको ब्लेस करने आना था, ताई मैं तेरे को लेके आया हूँ। तो यहाँ पे सब चीज़ें डिसाइडेड हैं, आप कुछ भी नहीं कर सकते, एक पत्ता भी नहीं ला सकते उनकी मर्जी के बिना। तो आप सिर्फ शुक्रिया अदा कर सकते हैं, ग्रेटिट्यूड कर सकते हैं, उनका शुक्राना अदा कर सकते हैं। कोई चीज़ों को दुख मत मनाइए, कोई रिग्रेट मत करिए। Guruji हमारे खुद इतने स्मार्ट, इतने सहज और इतने स्टाइल में रहने वाले हैं, तो इसीलिए आपको भी बहुत दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। आप बिना रोके भी Guruji से प्रार्थना कर सकते हैं, बिना बिना चेहरे को खराब करके भी Guruji से बात कर सकते हैं, कर सकते हैं। Guruji बहुत दयालु हैं, Guruji सुनते हैं, Guruji बहुत ही बहुत ही छोटी-छोटी बातों को सुन लेते हैं। एक चीज़ मैं आपसे शेयर करता हूँ, जब मैं जैसे डॉक्टरी करने जाता था तो Guruji की कृपा से मेरे को लगता था कि मैं Guruji को बहुत सारी ट्रीटमेंट करने आता हूँ, बट मेरे को ये समझ नहीं आया कि मैं श्रद्धालु था, मैं अच्छी स्पिरिचुअल फैमिली से बिलोंग करता हूँ, बीइंग ए डॉक्टर Guruji का शुक्राना, मेरे को सेवा मिली और Guruji हमारे मन को पढ़ पाए और हमें सेवा देते रहे, ये उनका बहुत शुक्राना। और एक अंकल आंटी आते थे, किसी के भाई थे, किसी की लड़की थी, किसी की बहू थी, तो जो वो जब अपने घर पहुंचते थे तो Guruji की क्या अद्भुत लीला थी कि आप उनके मंदिर से आने का तो टाइम था, जाने का टाइम नहीं था, तो आदमी छुपते रहते थे, जाते नहीं थे लोग। और Guruji की मेहर देखिए, कृपा देखिए कि Guruji की क्या अद्भुत लीला थी। जब वो अपने घर पहुंचते होंगे तो उनके जो किसी के फादर इन लॉ, किसी के फादर और किसी के हस्बैंड लगे होंगे, तो वो सोचते थे ये कैसे गुरु के पास जाते हैं। तो अब आप सब लोगों ने तो इतने बड़े बड़े Guruji के स्वरूप रखे हुए हैं। उस समय Guruji कभी कभी छोटा सा एक blessing always करके लिख के दे रखते थे जो मेरे पर्स में है, और मैं Guruji की कृपा चाहता हूँ कि आप सब लोगों तक भी जाए उस कृपा को, तो मैं आपको वो स्वरूप दिखाता हूँ। और Guruji की मेहर देखिए, कृपा देखिए कि guruji कैसे आपको वो सेवा देते हैं और कैसे करते हैं। तो वो जो अंकल जो थे वो guruji की कृपा से वो आए और guruji की कृपा से उन्होंने जो है guruji की कृपा की और guruji की कृपा से उन्होंने वो जब guruji के पास आए तो उन्हें लगा कि हम देखेंगे कि guruji कहाँ पर हैं और guruji कैसे, guruji की कृपा है और guruji की कृपा कैसे चल रही है उन पर। और guruji की कृपा से उन्होंने देखा कि हम देख के आते हैं कि किस गुरु के पास ही जाते हैं। तो बेचारे जो उनके वो थे वो बहुत मायूस हो गए और उन्हें लगा कि ये कुछ गड़बड़ कर देंगे और guruji उसके बाद हमें आना बंद कर देंगे। बट वही वाली बात कि guruji कहते थे कि आपको किसी को ला रहे हो तो गेट तक लाना आपकी जिम्मेदारी है। उस गेट के अंदर जब तक वो मेरे पैर छुएगा मैं उसको स्कैन कर देता हूँ और मेरी मर्जी है फिर क्या कृपा होगी। एंड बिलीव करिए मालिक की यही दया थी। वो अंकल जैसे ही आए लाठी लगा के, उनको अर्थराइटिस थी, और जैसे ही वो guruji के पास पहुँचे तो जितना वो इंक्वायरी के मूड से आए थे वो तो सब भूल गए, guruji के चरणों में लिपट गए। और guruji की मेहर कृपा देखिए कि जैसे ही वो चरणों में लिपटे, मैं बगल में पैर दबा रहा था और मिश्रा जी ये कैबिनेट सेक्रेटरी थे वो भी guruji के पैर दबा रहे थे। और उन्होंने एक guruji ने उनके नी ज्वाइंट से अपना हाथ लगाया और अपने नी ज्वाइंट पे लगा लिया, और दूसरा जो अंकल guruji के चरणों में थे जिनको अर्थराइटिस थी, उनके चरणों में उनके नी ज्वाइंट में guruji ने वो अपना दूसरा हाथ लगाया और अपने नी ज्वाइंट पे लगा लिया। तो ये मैंने बहुत साक्षात अपने बगल से guruji ने मेरे को विजन कराया। और जैसे ही वो अंकल उठे तो guruji बोले, अब तेरे को लाठी की ज़रूरत नहीं है, तू स्वस्थ है, अब लाठी की मेरे को ज़रूरत है। And to the best of my surprise मैंने देखा कि guruji एक उस लाठी पे हाथ रखा, एक मेरे कंधे पे हाथ रखा और बेडरूम में, और इतनी दर्दनाक अवस्था में आ गए guruji कि जैसे ही मैं उनके बेडरूम में पहुंचा और वो मैंने उनके guruji ने इशारा किया, मैंने घुटने से वो चोला हटाया तो मैं दंग रह गया। वो इतनी स्वेलिंग बढ़ रही थी, उसमें नसें चल रही थी और guruji के चेहरे पे भाव बदल रहा था और मैं बहुत बुरी तरह रोने लगा। और guruji बोले कि तू जल्दी से एनाल्जेसिक, बहुत ही सीवियर तेज एनाल्जेसिक लेके आ इंजेक्शन। और मैं एक अंकल के साथ मेरे को जाना पड़ा, बट उस समय मैं guruji से बोला, guruji मैं आपको इंजेक्शन नहीं लगाऊंगा, ये परेशानी आपने खुद मोल ली है, इसलिए मैं आज आपका ट्रीटमेंट नहीं करूँगा। guruji बोले नहीं तेरी सेवा है, अगर आज मैं इसका ये भोग नहीं लेता तो इसको समझ नहीं आता कि इसके बच्चे, इसकी वाइफ या इसका बहू कहाँ आते हैं। आप देखिए भगवान ने दूसरे को उनकी मदद करने के लिए अपने शरीर पे guruji ने परेशानियां ले ली। और मैं बहुत मायूस हो गया और मैं इंजेक्शन लेते जाता जा रहा हूँ गुड़गांव की तरफ और रोता जा रहा हूँ। और मैं फिर आया, फिर मैं guruji को सुबह शाम इंजेक्शन लगाने आता था। बहुत सारा guruji कभी-कभी मस्ती में कुछ प्रसाद और कुछ ब्रेकफास्ट और बहुत सारी मतलब इतनी इज्जत बख्श देते थे कि आप दिन भर के लिए चार्ज हो जाते थे। और guruji की कृपा से जब पाँचवें दिन मैं गया तो मैंने थोड़ा पानी गिर रहा था तो मैं थोड़ा भीग भी गया, जल्दी में था, guruji के पास पहुंचा, इंजेक्शन लगाया। guruji काफ़ी अच्छे से उनका घुटने का थोड़ा पेन कम हो गया था। GURUji बोले अब मेडिसिन्स लेना शुरू करते हैं डॉक्टर, जो मेरे मन में था, मेरे को भी अच्छा नहीं लगता था उनको इंजेक्शन लगाना। और GURUji ने एकदम अचानक जैसे ही मैंने पैर छूना शुरू किया, GURUji ने हाथ आगे बढ़ा दिया। मैंने कहा GURUji मैं तो पैर ही छूता हूँ आपके। बोले नहीं तू हाथ मिला, मैं तेरे को ब्लेस करना चाहता हूँ, एंड you feel it कि कैसा लगता है। GURUji को संगत जी 32 लैंग्वेजेस आती थी। GURUji ने इंग्लिश में बोलना शुरू किया और जैसे ही मैंने हाथ बढ़ाया, GURUji ने हाथ मिलाया, ऐसे लगा जैसे आप ठंडा पानी पीते हैं गर्मी में और पूरी आपको अंदर तक आत्मा तृप्त हो जाए, ऐसे मेरे को फील हुआ। मैंने कहा GURUji बहुत अच्छा लगा। कहते जा मैंने ब्लेस किया, तू लोगों की सेवा कर और सत्संग कर और ये तेरे ऊपर मेरी कृपा है। और GURUji की मेहर देखिए, GURUji ने आगे क्या बोला, जो संगत जी आप सबको पकड़ने की ज़रूरत है। GURUji बोले डॉक्टर लोग यहाँ से काम करा ले जाते हैं, लड़की की शादी हो गई 3 साल बाद पूछो, बोले हाँ GURUji वो तो तभी हो गई थी, प्रमोशन हो जाए ऑफिस में दिक्कत है, तो बोलते हैं कि वो तो तभी ठीक हो गया था, लेकिन thank you भी नहीं बोलते, शुक्राना भी नहीं करते, ग्रेटिट्यूड भी नहीं करते। तो हम सब लोग शायद जो भी GURUji की कृपा है उस कृपा को महसूस करते हुए उस उसको जो है अम, हम ये कृपा को महसूस करें और उनकी जो blessing है उसको कलेक्ट करते रहें और उनको हमेशा अपने साथ जोड़ के रखें और उनको thanks देते रहें, ग्रेटिट्यूड करते रहें हर चीज़ में, जो भी आप कर रहे हैं, जिस चीज़ में है, जिस चीज़ को आप कर रहे हैं, जैसे भी उनकी कृपा को महसूस कर रहे हैं। ये शायद बहुत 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 छोटी लेकिन शायद बहुत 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 बड़ी बात है, क्योंकि इसके अलावा हम GURUji के लिए और कुछ कर भी नहीं सकते। और उनकी कृपा कैसे महसूस होती है आप देखिए, और आपको वो बराबर स्थितियां देंगे, महसूस कराएंगे कि कैसे उनकी कृपा है। जैसे ही GURUji का, जैसे मैंने बताया कि 7 से 9 चोले में रहते थे, उसके बाद 9 से 11, 12, 1, 2 बजे तक GURUji का ये सत्संग और ये कोई डांस या कुछ चलता था। कभी-कभी GURUji अपने बेडरूम में चले जाते थे, तो जो 20-50 लोग बच जाते थे वो आराम से थोड़ा रिलैक्स हो जाते थे। तो एक दिन मैं भी मंदिर में जैसे ही GURUji गए और मैं भी थोड़ा सा आड़ा तिरछा सा लेट गया थोड़ा सा, और इतनी देर में GURUji आ गए तो सारी संगत तो ठीक अवस्था में बैठ गई, बट मैं GURUji को नहीं देख पाया। और GURUji बिल्कुल मेरे सिर पे आके मेरे सिर पे बोले हाँ भाई की हो रहा है। तो एकदम मैं डर गया और बड़ी सहजता से बोला, मैंने कहा GURUji भूख लग रही है। और, और मैं कार में गया, कार में भी कोई मिठाई नहीं थी, GURUji बहुत सारा प्रसाद दे देते थे। जब कार में मेरे साथ चलते थे तो कुछ कुछ खा लेते थे, उसमें कुछ देते थे। बहुत ही अद्भुत कृपा थी मालिक की, भगवान की। और उस कृपा के तहत GURUji एकदम मेरे से बोले हंसते हुए, आजा मेरे सामने गद्दी के, और जो तू सोचेगा वो आज तेरे को प्रसाद खिलाते हैं। अब मैं चला गया GURUji के <laughs> सामने बैठ गया। GURUji बोले कि तू सोच ले क्या खाना है। मेरा भी देखिए थोड़ा सा मतलब चंचल सा दिमाग रहा होगा, और मैंने सोचा कि GURUji ने आज परमिशन दी है, मालिक ने आज कृपा की है, तो मैंने सोचा जो पंजाबियों में लड्डू होता है 250-300 ग्राम का, जिसमें वर्क लगा होता है, ड्राई फ्रूट्स होते हैं, वो लड्डू मैं सोचता जा रहा हूँ, सोचता जा रहा हूँ और उसको सजाता जा रहा हूँ। बहुत देर हो गई तो GURUji ने ऐसे इशारा किया, बोले बस। और GURUji ने इशारा करते ही मैंने देखा जो ऊपर शैंडलियर लगा हुआ था वहाँ से वो प्रसाद GURUji के हाथों में।
और इतनी फ्रेगरेंस, उसकी दिव्य फ्रेगरेंस, सब लोग अचंभित हो गए। जो बारह पंद्रह लोग बचे थे वहाँ पे उस समय <laughs> गुरुजी ने रोका था इतनी देर तक, उनको वो दिव्य कृपा गुरुजी ने कर ली होगी। मेरे को इशारा किया, मैंने वो प्रसाद खाया, उसकी मन में मेरे बसी हुई ये कल्पना कि वो क्या था, क्या प्रसाद था, और सब संगत को दिया। इसके बाद गुरुजी ने फिर मेरे को इशारा किया और दोबारा प्रसाद दिया। मेरी वाइफ मेरे साथ नहीं थी तो मैंने चुपचाप वो प्रसाद जेब में रख लिया, रुमाल में। <clears throat> और गुरुजी से मैंने बोला, गुरुजी सॉरी, छुपा के रख लिया। मैंने कहा गुरुजी सॉरी, मैंने आज इस तरह आपसे ये बात रख दी और मेरे को नहीं रखनी चाहिए थी। गुरुजी बोले नहीं, ये आज जो प्रसाद है ये बहुत दिव्य प्रसाद है, तू सबको बोल के आ कि सबने यहीं खाना है, ये उनके लिए बहुत बड़ी कृपा है आज मेरी। और मैं सबको बोलने गया कि गुरुजी ने कहा है ये बहुत दिव्य प्रसाद है, सबको यहीं खाना है। अब आप मालिक की दया देखिए कि उसके बाद गुरुजी ने हलवा प्रसाद बनवाया जो एक चार चम्मच मुश्किल से होता था, मेरे को आज भी याद है, और उसमें घी बह रहा होता था और उस हलवा प्रसाद को एक एक चम्मच मुश्किल से चार लोग एक प्लेट में शेयर करते थे और लगता था कि कौन सी दुनिया में चले गए। उसके बाद गुरुजी ने जो है चाय प्रसाद पिलाया और सब संगत के जाने का शुरुआत हो गई। अब आप कल्पना करिए मालिक की दया की फ्रेगरेंस की कि जैसे ही मैं जाने लगा गुरुजी ने मेरा हाथ पकड़ लिया। मैं वो प्रसाद छुपा के चोरी करके भूल चुका था। गुरुजी बोले मेरा लेफ्ट हैंड पकड़ा, देखो इसीलिए वो भगवान है, और मैंने राइट हैंड में छुपाया था, राइट पॉकेट में। गुरुजी ने मेरा लेफ्ट हैंड पकड़ा, सारी संगत देखने लगी कि गुरुजी क्या करने वाले हैं। मेरे से बोले डॉक्टर जो राइट हैंड में तेरे प्रसाद है ना उसको निकाल और उसको खा यहीं पे, यहाँ के लिए है, वो ले जाने के लिए नहीं है। और मेरे को इतनी इतना बेकार लगा। मैंने कहा गुरुजी मेरे से ही आपने पूरी संगत को कहलवाया था, इनको चले जाने दो, मैं यहीं खा लूँगा, गलती हो गई मेरे से। कहते नहीं, मेरा बाएं हाथ से दाएं हाथ का हिसाब और दाएं हाथ से बाएं हाथ का हिसाब है। आप सब लोग बहुत किनारे हैं, मेरे अंतर्यामी हैं, वो गुरुजी सबके हैं और सबके नहीं भी हैं। आप देखिए मेरे को गुरुजी ने बख्शा नहीं और मैंने वो प्रसाद रुमाल से दाएं हाथ से खोला और मैं खाता जा रहा हूँ और बड़ा मायूस महसूस कर रहा हूँ और सारी संगत देख रही है कि मैं ही कहने गया था कि ये प्रसाद यहीं खाना है। और मैंने गुरुजी को बड़ी समझाने की कोशिश की कि स्वीटी इतनी सेवा करती है, डॉक्टर होके गुरुजी जब आप बोलते हो तब आती है। और गुरुजी की मेहर और कृपा देखिए कि गुरुजी की मेहर और कृपा से और गुरुजी माने नहीं, गुरुजी ने वही किया जो गुरुजी को करना था। गुरुजी वही करेंगे जो आपके लिए अच्छा है, गुरुजी वही आपके लिए सोचेंगे जो आपके लिए अद्भुत है, लॉन्ग रन है। आपको हो सकता है गुरुजी के पास पैसे लेने गए हों और गुरुजी हो सकता है आपकी तबीयत ठीक करें। अब आपको लगे गुरुजी ने पैसे नहीं दिए, अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं रहेगी तो पैसे क्या करेंगे? तो गुरुजी आपको हो सकता है पहले हेल्थ दे रहे हैं, वेल्थ दे रहे हैं, या मनी दे रहे हैं, या आपको सेवा दे रहे हैं, वो उनकी, उन पर छोड़ दीजिए, उनकी कृपा पर छोड़ दीजिए। जिस ज़माने में हमने GURUji के बगल में खड़े होके मालिक का शुक्राना सत्संग करना शुरू किया, मेरे को बड़ा अजीब लगता था, GURUji मेरे को क्यों खड़ा कर देते हैं, मेरे से क्यों करते हैं, और मेरे सत्संग सुनते थे। और उसके बाद GURUji जब वो सत्संग सुन के मेरे को लगता था आप GURUji इधर उधर लोगों से संगत से बात कर रहे हैं, तो मैं चुपचाप GURUji से बोलता था GURUji मैं बैठ जाऊँ, तो GURUji बोलते थे अरे तू तो दो सत्संग रह गए तेरे, सुना इनको। तो लगता था अरे ये तो मेरी सुन ही नहीं रहे थे। और GURUji को कैसे पता है, ये बताने के लिए कि वो भगवान हैं। तो आप जीवन में उन सब लोगों का शुक्रिया अदा करिए जो आपको अच्छी जगह से जोड़ते हैं। आप GURUji का शुक्रिया अदा करिए कि GURUji ने, मालिक ने आपको सेवा बख्शी। और ये चीज़ मैं जब समझ पाया, मैंने मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज में टीचिंग की, GURUji ने रादर मेरे को, मैं सर्जरी में था तो GURUji ने बोला तू टीचिंग कर वहाँ पर, तो मैंने वहाँ टीचिंग शुरू की। और टीचिंग करने पे एक बंदा, एक लड़का, एक दिन मैं एग्जामिनर था, और ढाई सौ तीन सौ लोग एग्ज़ाम में होते थे मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज में, तो मैं एग्ज़ाम हो रहे थे, तो वो बेचारा बहुत ही सिंसियरली डेढ़ साल उसने पढ़ाई की थी। हम लोग के मेडिकल के एग्ज़ाम डेढ़ साल में होते हैं, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। तो मैंने कुछ उसे हिंट दी कि भाई तू अगर कुछ नहीं तो कुछ तो लिख दे, कैसे तेरे को नंबर देंगे। तो उसे लगा कि कैसी अद्भुत बात है। और ये बात GURUji को जब शाम को मैं मंदिर पहुंचा तो GURUji ने बताई कि लोगों को तो तू कहता है कि कुछ तो लिख दे, नंबर कैसे देंगे, और बोले मैं कैसे किसी को करूंगा। तो यहाँ पर आपको फिजिकल, मेंटल, मॉरल या फाइनेंशियल सेवा करनी ही पड़ेगी। GURUji कहते थे, कभी अच्छे भाव में होते थे कि डॉक्टर मेरे पास तीन बजे से लोग आते हैं, या तो भाव में आते हैं, या अभाव में आते हैं, या प्रभाव में आते हैं। जो भाव में आता है GURUji उस पर कृपा करते हैं, अच्छाई दिखाते हैं, उसके दुख दर्द दूर करते हैं। कोई ऑफिस में परेशान है, कोई घर से परेशान है, कोई अपनी वाइफ से परेशान है, कोई अपने आप से परेशान है, उसको GURUji दिखाते हैं कि वो कहाँ आ गया, उसको इतना प्यार देते हैं, प्रेम देते हैं। और कोई जो अभाव में आता है, जिस किसी की लड़की की शादी नहीं हो रही, किसी की जॉब में दिक्कत है, GURUji उसको वो चीज़ें दूर पूरी करते हैं। और GURUji कहते थे जिस जो भाव और अभाव से विरक्त हो गया, जो दूर हो गया, जिसको मैंने वो दोनों चीज़ें हटा दी, तो वो प्रभाव में आता है, वो शुक्राना करने आता है, thank you करने आता है कि GURUji आपकी कृपा है, कृपा रहे, कृपा बनी रहे। हमें भी नहीं पता आज सत्संग GURUji क्यों करा रहे हैं, उन्हें मेरे को क्या ब्लेस करना। लेकिन हाँ संगत जी, मैं एक बात पक्की कहने जा रहा हूँ पूरे होशो आवास में, पूरी जिम्मेदारी से, कि सत्संग करना और सत्संग सुनना दोनों GURUji की blessing है। ये बात जब मैं शुरू शुरू में जैसे बता रहा था, मैं सत्संग नहीं करता था, तो GURUji मेरे को बताते थे। और ये बात मैं देखता था कि जब जब मैंने सत्संग किए, GURUji के साथ रहे या कोई सेवा की, उसका फल हमें मिलता हुआ नज़र आता था, उसकी खुशी हमें महसूस हुई नज़र आती थी। तो कितनी अद्भुत जगह है कि आपको यहाँ कुछ लेना नहीं, देना नहीं, कोई ज़बरदस्ती नहीं, आप सिर्फ भाव से जुड़िए, कृपा करिए, लोगों को जोड़िए। आप देखिए आज के टाइम में हमारे मंदिर की कितनी बड़ी चीज़ जो हम फैला रहे हैं। हमारे GURUji एक लोग को थाली में चार लोगों को लंगर कराते थे। GURUji को पता था ये समय आने वाला है, माड़ा टाइम आने वाला है, लोग तिनके से थोड़े थोड़े खाने की भूख से, भूखमरी से मर रहे हैं। कितनी बड़ी अद्भुत लीला है। दूसरी बात आप देखिए, GURUji ने हमें बांटना सिखाया, ये कितनी अद्भुत लीला है। इस समय में हम लोगों को बांट रहे हैं, सेवा कर रहे हैं। अपने बड़े मंदिर से भी कितने सारे लोगों को लंगर प्रसाद जा रहा है। ये GURUji की पढ़ाई है, GURUji की सिखाई है जो हम कर रहे हैं, GURUji की सीख पे हम चल रहे हैं। ये मालिक ने उस समय ही समझा दिया था कि हमने कोई भी जल प्रसाद, चाय प्रसाद, लंगर प्रसाद नहीं छोड़ना है। GURUji कहते थे जो तुमको सबसे ज़्यादा चीज़ पसंद है वो बांटो, वो शेयर करो। इसीलिए मालिक कभी कितनी अच्छी अच्छी टॉफ़ियाँ, वैरायटी ऑफ चॉकलेट्स, टॉफ़ियाँ GURUji शेयर करते थे। टॉफ़ी पे GURUji सत्संग याद दिला रहे हैं कि जैसे GURUji की कृपा देखिए कि मैं और मेरी वाइफ दोनों डॉक्टर हैं, और GURUji की कृपा देखिए कि मैं शादी के पहले जुड़ा था तो शादी के बाद मेरी वाइफ बाई डिफ़ॉल्ट जुड़ गई। वो भी सहज हैं, सरल हैं, डॉक्टर स्वीटी बंसल गायनकोलॉजिस्ट। और GURUji ने ना जाने कितने लोगों को गुरु स्वीटी को ढाल बना के अपनी कृपा से कैसे बच्चे दिलवाए और कैसे उनकी बहुत सारी गायनी और ऑप्स की प्रॉब्लम दूर कराई और ना जाने कितने पेशेंटों को GURUji ने ट्रीट करवाया। ये मालिक की दया है कि वो आपसे कोई कृपा ले रहे हैं, आपको कोई सेवा दे रहे हैं। अगर वो नहीं चाहेंगे तो आप ये, ये मत समझिए कि आपके सत्संग करने से, आपकी सेवा करने से, आपके सबद चलाने से, आपके कुछ मंदिर में करने से कुछ चल रहा है। वो भगवान हैं, वो जो चाहेंगे वो होगा, वो चलेगा। उनको जिस जिसको अधिकार देना है वही लोग उस अधिकार में अपना निमित्त डाल पाएंगे। ये उनकी कृपा है, बहुत अद्भुत लीला है कि GURUji की कैसे आ, म, म, आ, उनकी कृपा को महसूस करते हैं। एक मैं SATSANG SHARE करता हूँ कि मेरी वाइफ पश्चिम बिहार थी, तो GURUji ने ऐसे ही बोला होगा कि GURUji की कृपा और GURUji की मेहर जो है आ, कैसे बरसती है। तो गुरु मेरी वाइफ ज़्यादा GURUji के पास नहीं जा पाती थी, तो GURUji ने उनसे बोला कि तू DR. ANIL AGARWAL की वाइफ नू मिल ले। और उनके सात आठ साल शादी के हो गए थे, उनके बच्चा नहीं था। तो जब वो मेरी वाइफ के पास पश्चिम बिहार पहुँचे तो मेरी वाइफ डिलीवरी करा रही थी। उससे पहले जो डिलीवरी हुई थी तो वो लोग कुछ रसभरी वाइट वाली कुछ पीसेस और समोसे छोटे छोड़ गए थे उसमें प्लेट में। तो वाइफ ने कहा मेरे रूम में रख दो, मैं अभी दूसरी डिलीवरी में जा रही हूँ। इतनी देर में पता चला कि मेरी वाइफ से कोई मिलने आए हैं और GURUji के यहाँ से आए हैं। तो मेरी वाइफ डी ग्लव्स होके आई और जब मिली तो उन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे समस्या है, GURUji ने भेजा है। तो मेरी वाइफ ने कुछ टेस्ट और बहुत सारी चीज़ें लिखी और जो वो प्रसाद था, देखिए GURUji क्या सिखाते हैं, क्या उनकी अद्भुत लीला है। तो उसे लगा कि मैं यहाँ तो और कुछ मंगा नहीं पाऊँगी, तो वो जो उसके लिए रखा था उसने उसमें से वो रसभरी और समोसा प्रसाद खिला दिया और बोला कि पंद्रह दिन बाद आप जो है आना इन टेस्टों की रिपोर्ट करा के। और इस बीच में हम GURUji के पास जाते रहे, GURUji कुछ नहीं बोले। देखो कितने दयालु हैं, कैसे भगवान हैं। और वो दस दिन बाद वो अंकल आंटी और वो लेडी आई, तो मेरी वाइफ ने कहा हाँ बताइए कहाँ है रिपोर्ट्स। तो वो बोली कि रिपोर्ट तो हमने डॉक्टर साहब टेस्ट करा ही नहीं पाए और हाँ, मेरी बहू प्रेग्नेंट हो गई। तो मेरी वाइफ ने कहा कि GURUji का शुक्रिया अदा करिए और उनको बोल के आइएगा। और शाम को ही हम लोग को सौभाग्य मिला तो हम लोग जो है GURUji के पास पहुंच गए। और जैसे ही हम सीढ़ियाँ उतर रहे थे और मेरी वाइफ ने GURUji के पैर छुए तो GURUji बोली कि भाई स्वीटी तू तो रसगुल्ले और समोसे से लोगों की प्रेगनेंसी कर देती है। तब हम लोग कोरिलेट कर पाए कि देखिए मालिक की दया है, करना कराना भगवान को था और ये आपको इज्जत बख्शी है कि आप उनकी कृपा को महसूस कर रहे हैं, आप उनसे जुड़े हैं। तो कितने दयालु हैं GURUji, कैसे कृपा करते हैं GURUji आपको। जो मैं अपने बेटे का बता रहा था, तो मेरा बेटा GURUji के कई बार चोले के बीच में बैठ जाता था और GURUji की कृपा महसूस होती थी। और आप GURUji की महसूस कृपा देखिए कि मेरा बेटा GURUji से टॉफ़ियाँ, चॉकलेट्स मांगता था, गाल गाल पे हाथ लगाता था और GURUji बड़ा खुश होते थे। कहते थे डॉक्टर तू तो मेरे को ज़िंदगी के किसी मोड़ पे मिला है, कहते इसको तो ब्लेस ही मैंने किया है। और GURUji की मेहर देखिए, कृपा देखिए कि कैसे GURUji की मेहर है, कृपा है। और और मेरा बेटा एक दिन अचानक एक दिन GURUji से जिद करने लगा कि टॉफ़ी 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 चाहिए। तो GURUji बोले कि अरे भाई आज मेरी जेब नहीं है जो मैंने आज पहना है ये तो चोला। तो वो कहता नहीं, you are God, you are God, you can do it. और वो GURUji से एकदम जिद करने लगा और GURUji GURUji के GURUji की कृपा से GURUji ने मेरे को बुलाया और GURUji मेरे से कहते थे कि डॉक्टर मेरा कोई वकील नहीं है। जैसे मैं कहीं डॉक्टरी करने लगता था या GURUji जब कहते थे तो, तो वो लिखवाते थे ट्रीटमेंट, लेकिन वो किसी के बीच में नहीं आते थे। इवन उनकी आपकी वाइफ की भी दिक्कत है तो वो वाइफ नहीं बोलनी पड़ेगी। तो ऐसी मैं एक सम, अभी सत्संग शेयर करूंगा इसके बाद। तो उस उस पर GURUji ने बोला था कि भाई तू मेरा वकील है, स्वीटी की दिक्कत है वो कर लेगी। तो ऐसे ही GURUji से मैंने बोला GURUji मैं आपका वकील नहीं हूँ, <laughs> हंसते हुए मैंने कहा आप और विश्रुत बासु जाने। GURUji एक ने कहा उससे एकदम आज तू सोच ले क्या क्या टॉफियाँ खाएगा। तो जैसे वो कुछ कुछ बोलता जा रहा है, GURUji ने ऐसे हाथ लिया और ऐसे हाथ अपार्ट करना शुरू किया और जैसे ही GURUji ने हाथ दूर किया वहाँ पे चॉकलेट्स, टॉफियाँ, संगत जी कल्पना करिए गिरनी शुरू हो गई, फ्रेगरेंस बहनी शुरू हो गई। मेरे बेटे ने जेबों में भरना शुरू किया, GURUji के चोले में लपेटना शुरू किया। GURUji ने कहा उससे कि तू अपने माँ बाप नू दे दे। बोला no, it is my prasad, you are God, you keep it, I will take later on. आप देखिए कैसे हैं GURUji, कैसे कृपा करते हैं, एक बच्चे की भी सुनते हैं और कैसे कृपा करते हैं। GURUji से आपको हट करना पड़ेगा, GURUji को मनाना पड़ेगा, GURUji के साथ सहज होना पड़ेगा, GURUji के साथ सरल होना पड़ेगा, तभी आप GURUji को पा सकते हैं। GURUji की कृपा बहुत अद्भुत है, निराली है। वो कैसे कृपा करेंगे, इस कृपा को भी महसूस करना पड़ेगा। आपको मैं एक सत्संग शेयर करता हूँ कि GURUji कैसे, आप सिर्फ सोचिए, जैसे बहुत सारी संगत रिग्रेट करती है कि हमें सेवा नहीं दी, हम इतने साल से जुड़े हैं, हम ये ये सब मत सुनाइए, मत मत कहिए, मत शर्तों पे GURUji को बांधिए। आप प्यार में रहिए, प्यार से GURUji को बांधिए, आप शर्तों में मत बांधिए GURUji को। आप उनकी कृपा को महसूस होइए। आप किसी दुकानदार पे भी सामान करते हैं, उससे अच्छे से बात करते हैं तो वो चार सामान अच्छे दिखाता है। आप उससे अच्छे से बात नहीं करते, वो कहता सामान नहीं है।
तो आप तो यहाँ भगवान से मिलने जा रहे हैं, तो आपको कितनी सहजता की ज़रूरत है। आपके घर में आपकी लड़की का दामाद, आपकी लड़की का हस्बैंड आपके घर डिनर पे आता है तो आप घर डेकोरेट करते हैं, चीज़ें रखते हैं और बहुत सारी चीज़ें करते हैं। RAVINDER भाटिया अंकल की बड़ी बेटी की शादी हुई, हम सबको बहुत क्लोजली देखने का सब सौभाग्य मिला। आप कितनी कितनी चीज़ों को माइन्यूटली ऑब्जर्व करते हैं। और आप बताइए कि आप भगवान से मिलने जा रहे हैं या भगवान को अपने घर बुला रहे हैं, तो आपको कितना डर, डर खुशी में भी होता है। मैं डरा तो डॉक्टर बना। तो आप भगवान से कितने डरने की और कितने लॉ एंड ऑर्डर में रहने की ज़रूरत है। अगर आप GURUji से मिलने जा रहे हैं या GURUji को घर बुला रहे हैं, आप खुद कल्पना करिए। GURUji की मेहर देखी, एक दिन GURUji साढ़े ग्यारह बारह बज गए होंगे, बढ़िया सी ड्रेसिंग शर्ट पैंट पहने हुए थे। अचानक GURUji ने मेरा हाथ पकड़ा और अपने बेडरूम में ले गए और लाइक ए पेशेंट GURUji लेट गए। मैंने बताया GURUji को बहुत सारी मेडिकल साइंस और सब चीज़ें आती थी, तो GURUji की कृपा देखिए कि GURUji लेट गए और मेरे से बोले डॉक्टर कि मेरे जो है ना लेफ्ट साइड से पेन पीछे चला जाता है, तो ये किडनी स्टोन में होता है। तो मैंने GURUji को पैल्पेट करके देखा और मेरी इतनी फ्रेगरेंस हाथों में आ गई और ऑर्गन सब बिल्कुल अपनी जगह पे थे, कोई ऑर्गन बढ़ा हुआ नहीं था। और मैंने GURUji से बड़ी सहजता से बोला कि GURUji मेरी नॉलेज बहुत अच्छी है और आपकी कृपा मिल गई तो मेरी नॉलेज और बढ़ गई, और उस कृपा और नॉलेज के तहत आपको कोई दिक्कत हो ही नहीं सकती। GURUji ने अचानक कहा कि नहीं तू मेरा अल्ट्रासाउंड करा, और मेरे लगता है तू सही कह रहा है कि किडनी स्टोन में ये दर्द होता है। और ऐसे GURUji जैसे ही बैठे, ज़मीन में पैर रखने वाले थे तो एकदम ऐसे सिर हिलाया। तो मैंने कहा क्या हुआ GURUji? कहते कभी कभी मैं जब उठता हूँ सो के तो मेरे चक्कर आ जाता है, तो तू मेरा ना ब्लड शुगर भी करा। और आ गए GURUji इतना कहते कहते बाहर, बाहर बहुत सारी संगत थी, बहुत बड़े लोग छोटे लोग सब थे। GURUji ने मेरे से इशारा किया तो अपनी गाड़ी लगा, तो मेरे पास छोटी गाड़ी थी जैन, तो GURUji बोले, मैंने धीमे से GURUji के कान में बोला, GURUji बोले हाँ अपनी है तू लगा। और GURUji उस गाड़ी में बैठ गए और GURUji ने इशारा किया संगत को, अचानक पता ही नहीं था मेरे GURUji के अलावा कि GURUji जा कहाँ रहे हैं। और GURUji ने ये सेवा बख्शी थी। और मैं जैसे ही निकला तो GURUji ने बोला एक को बिठा ले तू, तो बहुत सारे लोग दोनों तरफ खड़े हो गए। तो मैंने कहा GURUji मैं तो नहीं बिठा पाऊंगा, आप ही बिठा लीजिए, मैं किसको बोलूँ। GURUji ने किसी को इशारा किया, वो अंकल बैठ गए। GURUji जब गाड़ी में चलते थे तो बहुत सारे गज़ल, अतायतुल्ला खां ये सब और भजन ये सब GURUji को बहुत तेज़ आवाज़ में सुनने का शौक़ था। और गाड़ी में एकदम फ्रेगरेंस हो जाती थी और गाड़ी बिल्कुल हवा की तरह चलती थी। मैं जब एम्स के आसपास पहुंचा, पता नहीं मालिक ने क्या दया की, मेरे मन में विचार डाला और मैंने GURUji को लेफ्ट हैंड से पैल्पेट किया। GURUji मेरे बगल में थे, GURUji को ऐसे गुदगुदी सी लगी हुई। GURUji बोले क्या कर रहा है? मैंने कहा GURUji मैं देख रहा हूँ लेट के, तो मैंने चेक किया था, बैठ के मैं देखता हूँ कि आपको कोई दिक्कत है। तो जितना मैंने चेक किया, देखो मालिक का सब काम डिसाइडेड है। मैं एम्स की तरफ मुड़ने ही वाला था कि मेरे मन में चेक करते ही दिमाग में आया कि ओहो ब्रिगेडियर साहब आर्मी हॉस्पिटल आरआर में अपने दोस्त हैं और रेडियोलॉजी में हैं और उनके पास चलते हैं, वो अच्छे से चेक करेंगे जैसा मैं चाहूँगा। और मैंने गाड़ी मोड़ ली। देखिए भगवान की सब चीज़ें डिसाइडेड हैं। आपका रास्ता, आपका सामने वाले काम जिससे आपका है, उसकी मति पे बैठ के क्या बदल देंगे आप कल्पना भी नहीं कर सकते। गुरुजी ने हमें कभी नहीं कहा था कि मेरे को कहाँ चेक कराना है, मेरी मर्जी थी मेरे को कहाँ ले जाना था। मेरे मन में विचार डाला था कि एम्स ले जाना है, मेरे मन में विचार डाला कि एम्स नहीं जाना है। और आप मालिक की दया देखिए, कृपा देखिए, मैं आर आर हॉस्पिटल की तरफ चलता रहा। गुरुजी अपनी मस्ती में अपने गजल अजल सुनते रहे और हम पहुंच गए। हम उतरे वहाँ पर, वो अंकल जो थे वो भी उतरे। गुरुजी मेरे साथ बहुत तेज़ तेज़ वॉक करने लगे। गुरुजी के पैर में कभी मिट्टी भी नहीं लगती थी और गुरुजी वॉक करने लगे। वो अंकल ने कॉल लगाई, वो ब्रिगेडियर साहब आ गए। ब्रिगेडियर साहब के आते ही गुरुजी की मेहर देखिए, कृपा देखिए। वो डॉक्टर ने मेरे को बुलाया, उन तीसरे दूसरे अंकल ने बताया कि जो डॉक्टर साहब के साथ घूम रहे हैं उन्हीं को दिक्कत है। तो उन्होंने मेरे बुलाया, कहता है यार तू पागल है, तेरे को डॉक्टर किसने बना दिया, तू बता रहा है इनके पेट में सीवियर दर्द हो है और हो जाता है और तू इनके साथ वॉक कर रहा है। मैंने कहा ये मेरे गुरुजी हैं, देखिए सर इनके ऑरा को देखिए, इनके चेहरे को देखिए, आपका भाग्य है गुरुजी आपसे मिलने आए हैं। और मैं इतना सब समझा रहा हूँ, कहते डॉक्टरी पेशेंट से नहीं होती। और जब मैंने बहुत रिक्वेस्ट की तो उन्होंने बड़े मे मन से बोला कि ठीक है तू अंदर रूम में लेके जा, रेडियोलॉजी वाले रूम में। और मैं गुरुजी को रूम में ले गया, गुरुजी वहाँ लेट गए बिल्कुल लाइक ए पेशेंट, और उन्होंने प्रोब से गुरुजी का अल्ट्रासाउंड करना शुरू किया। मालिक दया करिए, कल्पना करिए उस समय की, उस धार में आप सब भी मेरे साथ बहिए और देखिए कि क्या है गुरुजी। गुरुजी की कृपा देखिए कि गुरुजी ने जैसे ही अपनी शर्ट खोली, बहुत सारी फ्रेगरेंस और गुरुजी के अम्लाइकस से अमृत आ रहा था। गुरुजी ने इशारा किया, हमने माथे पे लगाया। दूसरे अंकल डर के गेट पे खड़े हो गए थे। गुरुजी को फेस करना भी आसान नहीं था। गुरुजी से आप नजरें नहीं मिला सकते थे अगर उनकी मर्जी ना हो, सेवा नहीं कर सकते थे। और वो अंकल ने भी लगाई। और गुरुजी देखो हमें क्या ब्लेस करने ले गए थे माध्यम बना के। और गुरुजी की कृपा से वो डॉक्टर साहब जो बिल्कुल बेमन से गुरुजी का अल्ट्रासाउंड करना भी नहीं चाहते थे, वो इतने गुरुजी में लीन हो गए, उनकी कृपा में लीन हो गए कि वो मेरे को बताने लगे, यार डॉक्टर अनिल देखो इनके तो कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती, ये देखो इनका लिवर, ये किडनी है, ये ये ऐसे। मैंने कहा ठीक है इनको बता दो, क्योंकि मैं बहुत नाराज़ हो चुका था जब तक डॉक्टर साहब से। और अचानक जैसे ही गुरुजी ने उनसे बोला कि मेरे दर्द पीछे जाता है, और गुरुजी की मेहर देखिए कि उन्होंने जैसे ही प्रोब पीछे की और वो गुरुजी के बहुत करीब आ गए। गुरुजी ने अपनी कृपा करनी होगी और वो प्रोब के साथ साथ अपनी प्रोब रख के गुरुजी के चरणों में आ गए। गुरुजी भी लेटे थे, गुरुजी लेट के बैठ गए और गुरुजी ने जो है बोला कि मैं भी अल्ट्रासाउंड कराने नहीं आया हूँ, मैं तेरा सीटी स्कैन करने आया हूँ। तेरे बच्चे तेरी सुनते नहीं हैं और तेरी वाइफ तेरी सुनती नहीं है, तेरे बच्चे नहीं सुनते, ताई मैं डॉक्टर को लेके तेरे को ब्लेस करने आया हूँ, मेरे को कोई अल्ट्रासाउंड नहीं करना, मैं तो तेरा सीटी स्कैन करने आया हूँ। वो जो डॉक्टर साहब थोड़ी देर पहले इतने बड़े ब्रिगेडियर साहब बन रहे थे, इतने बड़े रेडियोलॉजिस्ट पढ़ रहे थे, गुरुजी की अद्भुत लीला देखिए। ना मैं उनके बारे में ये सब जानता था, ना गुरुजी ने मेरे से पूछा था, ना हमें पता था, ना गुरुजी को पता था कौन आने वाला है। और गुरुजी ने उनकी फाइल स्कैन कर दी।
ये है मालिक, उनकी कृपा, वो कितने ऑनेस्ट डॉक्टर रहे होंगे कि GURUji ने मेरी माध्यम से उनके जगह पे जाके उनकी सेवा की और उनको महसूस कराया। GURUji ने बोला जा, आज से सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी, तो चिंता ना करी। और वैसे ही हुआ, वो बेचारे डॉक्टर साहब बिल्कुल मान के राजी नहीं थे कि वो चलने को तैयार हो गए। मैंने कहा ये GURUji हैं, बहुत स्ट्रिक्ट हैं। GURUji ने उन्हें टाइम दिया कि सात जुलाई को तूने आना है, और वो सात जुलाई में आने के लिए GURUji ने तय कर दिया उनको। इतनी देर में GURUji ने जो कहा था कि ब्लड शुगर GURUji को आप भुला नहीं सकते थे, GURUji को आप समझा नहीं सकते थे, वो जो सोच लेते थे वो करते थे। और GURUji की कृपा देखिए कि जैसे ही वो कॉरिडोर में चलना शुरू हुआ तो GURUji ने कहा था कि इंडिया गेट आइसक्रीम खिलाने ले जाऊंगा। तो मैंने कहा GURUji आपका बहुत फर्स्ट क्लास अल्ट्रासाउंड आया है, बताइए डॉक्टर साहब ने क्या किया, आप चलते हैं इंडिया गेट आइसक्रीम खाने। GURUji बोले नहीं, तू मेरा ब्लड शुगर करा। देखो कितने कैसे हैं GURUji. आप GURUji का जो काम है, मैं जो बताना चाहता हूँ वो ध्यान से सुनिए। GURUji से जिसको मिलना है वो मिल के रहेगा, GURUji ने जिस पर कृपा करनी है वो करके रहेंगे। आपको अगर माध्यम बना रहे हैं तो आप शुक्राना अदा करिए, आप चौधरी मत बनिए। आपके बिना माध्यम बन के भी GURUji उसकी मदद करेंगे, GURUji उस पर अपनी कृपा करेंगे। ऐसे हैं GURUji, ऐसी अद्भुत है लीला उनकी। और GURUji ने उस ब्लड शुगर वाले उनको बुलाया गया, वो लैब टेक्नीशियन बहुत ही सिंसियर और गांव का था, साइकिल से वहाँ आता था लैब में, मैं भी जानता था। उसने GURUji को जब प्रिक किया तो मैं चाह ही नहीं रहा था कि वो GURUji की हम सबसे डेढ़ गुनी बड़ी उंगलियां GURUji की, वो इतनी सुंदर, मैं चाह नहीं रहा था वो GURUji को प्रिक करे। और GURUji की मेहर देखिए, कृपा करिए कि GURUji को प्रिक करना पड़ा और GURUji की मेहर और कृपा के अंतर्गत आप उनको वो ब्लड सैंपल ले गए। थोड़ी देर बाद जब वो लेके आए रिपोर्ट तो बोले कि डॉक्टर साहब इनका तो अट्ठाईस मिलीग्राम आया है। वो दूसरे अंकल के साथ GURUji टहल रहे थे। मैंने कहा तू झूठ बोल दे, अस्सी मिलीग्राम परसेंट नॉर्मल बता दे। तो GURUji ने इतनी देर में देखिए सब बड़ी सरलता से GURUji ने दोबारा सैंपल दिया और वो जब दोबारा लेके आया तो बहुत कॉन्फिडेंट कहता डॉक्टर साहब इस बार तो छब्बीस मिलीग्राम परसेंट आया और मेरी पिछली भी रिपोर्ट सही थी और ये भी रिपोर्ट सही है। बहुत कॉन्फिडेंस GURUji ने जैसे भर दिया और उसको अंदर, और दृढ़ विश्वास के साथ वो GURUji के चरणों में लिपटने लगा, क्योंकि GURUji की इतनी अद्भुत पर्सनालिटी, इतनी अद्भुत ऑरा था कि आदमी विवश हो जाता था GURUji से मिलने के लिए, आदमी विवश हो जाता था उनका होने के लिए। और GURUji ने उसे उठा के अपने सीने से लगा लिया, बोले मैं तेरे पे तेरी blessing के लिए आया हूँ, मेरे को कोई ब्लड शुगर नहीं कराना था, मैंने इन सबको माध्यम बनाया तेरे को ब्लेस करने के लिए। बता जल्दी से तेरे दो बेटे हैं। देखिए हम सबको भी नहीं पता था, GURUji अंतर्यामी है। वो बोला हाँ। कहते बता जल्दी से किसको डॉक्टर और किसको इंजीनियर बनाऊं। आप देखिए कल्पना मालिक की, वो बोलता है इससे पहले GURUji बोले बड़ा बेटा डॉक्टर और छोटा इंजीनियर कल्याण कीता, और तू अपनी गाड़ी के नाल अपनी गाड़ी के साथ सात जुलाई को आना। वो बेचारा इतना बरबस हो गया कि उसको साइकिल से आता था, गांव का था, दिखने में भी गांव का लग रहा था, और वो रोने लगा हम और वो अंकल से कि डॉक्टर साहब हम गाड़ी कैसे ले पाएंगे। तो मैंने कहा भाई ये तो GURUji कह रहे हैं, हम लोग इनके कोई वकील नहीं है, वो जो कह रहे हैं वो हम बता रहे हैं। और आप GURUji की कृपा देखिए, GURUji की मेहर देखिए कि उसके तहत GURUji ने कैसे कृपा की। और वो 30 जून मेरे बड़े बेटे की जो थापर इंजीनियरिंग कॉलेज पटियाला में सेकेंड ईयर कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर, कर रहा है, GURUji की कृपा से GURUji के साथ रहने का बहुत सौभाग्य मिला उसे बर्थ से पहले और बर्थ के बाद। और आप GURUji की वो पैदा ही GURUji की वजह से हुआ। GURUji की कृपा देखिए कि वो हमारे घर आ गया। उस समय हम लोग हरिनगर रहते थे और वो हम लोग GURUji के मंदिर ही जाने वाले थे। सातों दिन GURUji बैठते थे, मालिक की दया थी। तो मैंने कहा नहीं भाई ये रूल नहीं है, GURUji बेशक मैं आज मंदिर जा रहा हूँ, GURUji ने आपको 7 जुलाई का टाइम दिया है। तो वो जैसे तैसे टाइम काट के 7 जुलाई का इंतज़ार करने लगा। और कृपा देखिए मालिक की, उसने क्या बताया 30 जून को आके कि मेरी डॉक्टर साहब मई में मेरी जो 7-8 साल की नौकरी थी वो रेगुलर हो गई और मेरे को पैसे मिल गए, तो मैंने गाड़ी खरीद ली है। मैंने कहा गाड़ी तो खरीद ली है लेकिन 7 जुलाई GURUji ने टाइम दिया और 7 जुलाई जैसे ही बहुत भीड़ होती थी GURUji की, छोटी सी जगह में भी बहुत लोग मिलने आते थे। तो मैंने कहा वो 7 जुलाई को जैसे ही वो पहुंचा, GURUji ने इशारा किया। देखिए कैसे हर आदमी की आप किस कपड़े में किस तरह GURUji से कब कहाँ मिले हो, वो GURUji डिसेक्शन कर देते थे जब उनकी मर्जी होती थी कि किस सत्संग में किसके घर में कितने बजे कौन से कपड़े में कौन कैसे मिला था। ये सिर्फ चीज़ें भगवान के अलावा कोई नहीं कर सकता। और मालिक की दया देखिए, वो जैसे ही GURUji के करीब आए, GURUji ने उनकी चाबी इशारा किया, चाबी ली, कार ब्लेस की और बड़े बेटे ने जैसे ही पैर छुआ बोले ये डॉक्टर, और दूसरे ने छुआ तो बोले ये इंजीनियर। तो कैसे हैं वो वैसे ही हुआ जैसा GURUji ने कहा था। यहाँ आप GURUji से हंसते बोलते रोते सोते भजन करते, GURUji की सेवा करते, कहीं सत्संग करते, कहीं पे अपने GURUji को याद करते, उनके उनके मंत्र जाप करते, कैसे भी GURUji को आप मना लीजिए, वो काम होके ही रहेगा। आप बहुत सहज हैं, GURUji सरल हैं। शायद समय काफ़ी हो गया, मैं एक सत्संग अपना शेयर कर देता हूँ। जैसा मैंने बताया, मेरी शादी हुई मेरी वाइफ से और मेरी वाइफ के किडनी में स्टोन थे, जो प्रेगनेंसी में उसकी जब डॉक्टरी कर रही थी तब उसने डर से नहीं निकलवाए थे। और GURUji के क्या हैं देखिए, आप आप सोचिए, यहाँ हम दोनों डॉक्टरों की भी डॉक्टरी नहीं चलती, इधर मालिक की कृपा चलनी है। और आप देखिए कि GURUji की कृपा से शादी हो गई और जैसे ही शादी के बाद हम GURUji से मिले तो मेरी वाइफ प्रेग्नेंट हो गई। और डॉक्टर्स ने बोला था कि इसके स्टोन पहले रिमूव कराने, प्रेगनेंसी में नहीं तो वो हैम्पर करेंगे, दिक्कत देंगे। हम पहुंचे तो GURUji ने अल्ट्रासाउंड देखा, पूरी डॉक्टरी करते थे GURUji, और वो सब देख दाख के बोले एम ही होते हैं डॉक्टर, तू प्रेगनेंसी कंटिन्यू कर, आता रहना, सब ठीक हो जाएगा, कोई अबॉर्शन कराने की ज़रूरत नहीं। हम लोगों ने वही किया। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में उसे मलेरिया हो गया, हम लोग घर गए थे कानपुर, वहाँ से हमने GURUji से बात की, GURUji ने कहा जो भी दवाई देनी है दे देना और जो है आके मिलना 3 दिन के अंदर। और हम साहब वैसे ही मिले, GURUji ने सब बढ़िया रहा। 6 मंथ में जो गुरु मेरी वाइफ को स्टोन थे उस वजह से वाइफ को यूरिन आना बंद हो गया, किडनी में स्वेलिंग बढ़ गई और फीवर आ गया और बहुत हम परेशानी में आ गए और जो पानी है वो शरीर में रुकना शुरू हो गया तो काफ़ी इसका शरीर भी बदल गया। और हम सुबह से शाम तक करते रहे तो जो यूरोलॉजिस्ट थे हमारे वो डॉक्टर बड़े नाराज़ हुए कि तुमने प्रेगनेंसी कंटिन्यू की, मैंने कहा था तुमसे फिर भी, और हम उन्हें नहीं बता पा रहे थे कि guruji ने मना किया था हमारे इसलिए नहीं किया। और हम दिन भर टेस्टों वेस्टों में कुछ खाना भी नहीं खाया और हम परेशानी में आ गए। और रात के ग्यारह साढ़े ग्यारह बज गए तो हमें guruji की याद आई। तो मैंने वाइफ से चर्चा की, मेरी वाइफ ने भी हिम्मत रखी और वो इस परेशानी में हम डॉक्टर से बोल के कि डॉक्टर साहब हम घर से कुछ कपड़े लेके आते हैं और हम guruji के बजाय हरिनगर जाने के, और हम जो है चंदन देवी हॉस्पिटल में थी मेरी वाइफ जनकपुरी में, और हम वहाँ से चुपचाप guruji के मंदिर की तरफ चले गए। पता चला guruji मेहरौली जो दादा बर्डी का मंदिर है जहाँ पे जैन, जैन महाराज की बड़ी मूर्ति उसके सामने गए हुए हैं। हम पहुँच गए साहब गाड़ी से, पूरा झक अंधेरा चढ़ाई, और जैसे ही हम पहुँचे तो देखा मुड़ेर पे, वहाँ मंदिर की मुड़ेर पे, हमने वो मंदिर देखा भी नहीं था, guruji बैठे हैं। तो हम लोगों ने सोचा इनसे पूछते हैं कहाँ है जैन मंदिर। तो जैसे ही देखा तो हमें लगा अरे ये तो guruji बैठे हैं। तो मैंने गाड़ी बंद की और चलना शुरू किया guruji की तरफ। इतनी इतने से मेरी वाइफ पीछे पीछे आई तो guruji बोले हाँ भाई डॉक्टर इतनी रात में कैसे आया है यहाँ तू। तो मैंने कहा कि guruji मेरी वाइफ का मैंने आपको बताया था, इतना समझाया था, और उसे वो स्टोन की वजह से दिक्कत हो गई है, किडनी से यूरिन आनी बंद हो गई है, सब यूरिन कलेक्ट हो रही है और फीवर है और हम बहुत परेशानी में आ गए। और जैसे ही मेरी वाइफ की तरफ guruji की नज़र पड़ी, थोड़ा अंधेरा सा था, guruji बोले अरे ये तो पहचान में नहीं आ रही। guruji बोले कोई नहीं बैठ जा। अब देखिए अब अब guruji क्या हैं अब आप समझिए। वहाँ पे दूसरी जगह जहाँ guruji बैठे थे, guruji ने स्कैन करके ये मालूम कर लिया था कि हम लोग खाली पेट हैं। और guruji ने वहाँ जैन मंदिर में, जिनसे मेरा आज तक प्यार प्रेम है, उस मंदिर में वहाँ मिस्टर जैन हैं जो वहाँ का संचालन करते हैं। आप कृपा देखिए मालिक की, वो guruji के इशारा करते ही एक थाली में दो लोगों का लंगर लेके आ गए और हम लंगर करते जा रहे हैं और हमारी बहुत सारी परेशानियां हमारे मन से हटती जा रही हैं और हम देख रहे हैं कि guruji यहीं विराजमान रहे हैं, हम अपनी बात कह सकें। लंगर जैसे ही ख़त्म हुआ, guruji ने हमसे कहा और guruji ने कुछ करने को कहा, उसके बाद बोला कि तीसरे दिन अपनी वाइफ को लेके आना। तो मैंने सोचा कि मेरी वाइफ का तो कल ऑपरेशन हो जाएगा। जो एक दो अंकल guruji के साथ थे वो पंजाबी में guruji बोल रहे थे, खड़ पंजाबी बोलते थे, तो उन्होंने बोला कि हाँ डॉक्टर साहब वही बोल रहे हैं जो आप समझ रहे हो, आज आप अपनी परेशानी में guruji की बात नहीं समझ पा रहे हो। और एक्चुअली मैं बहुत डरा था और guruji ने मेरे से कहा कि ठीक है छुट्टी कल्याण की था, और हम चल दिए वहाँ से। जब हम चले तो हमारी परेशानियाँ फिर बढ़ने लगी और हम आगे बढ़ते जा रहे थे और बड़े हम आगे बढ़ बढ़ते जा रहे थे और guruji की कृपा होती जा रही थी और हम दुखी महसूस करते जा रहे थे कि अब guruji का साथ छूट गया, अब कैसे बात बनेगी। लेकिन देखिए कितने दयालु हैं, हम घर से कपड़े लेके मंदिर चले, अपने हॉस्पिटल चले गए और हॉस्पिटल में सुबह guruji ने मेरे मन में डाला, जिसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, कि दोबारा अल्ट्रासाउंड करा। और मैंने डॉक्टर साहब जब आए तो फर्स्ट ऑपरेशन करके तो काफ़ी ढाई तीन बज गए उन्हें, पहला ऑपरेशन कुछ कॉम्प्लिकेशन हो गया होगा। तो उसकी कृपा से GURUJI की मेहर देखिए कि आ, हमने जो है GURUji की कृपा से डॉक्टर साहब से कहा कि डॉक्टर साहब एक बार वो मेरे दोस्त भी थे अच्छे, मैंने कहा GURUji की, की मेहर से मेरे मन में एक विचार आया है कि आप दोबारा अल्ट्रासाउंड कर लें। बोले यार कल तो अल्ट्रासाउंड करा था, चौबीस घंटे में ऐसी क्या घटनाएं बदल जाएंगी। मैंने कहा सर कर लीजिए, कोई बात नहीं, नॉन इन्वेजिव टेक्निक है। डॉक्टर साहब ने अल्ट्रासाउंड किया, GURUji की मेहर, जिस व्यक्ति से आपका काम है GURUji उस पर विराजमान होकर आपका काम कराते हैं। वो डॉक्टर साहब जैसे जैसे अल्ट्रासाउंड करते जा रहे हैं वो देख के अचंभित हो जा रहे हैं। उनका चार्ट देखा GURUji की कृपा से तो उसमें फीवर कम हो रहा था मेरी वाइफ का, और उनका जो स्वेलिंग थी वो वाइफ की कम हो रही थी। तो डॉक्टर साहब ने सोचा कि अभी प्रेगनेंसी छः महीने की है, अगर कुछ अच्छे चीज़ें हो रही हैं तो GURUji ने की कृपा से उन्होंने बोला टैबलेट पे ही रखते हैं, अभी ऑपरेशन नहीं करेंगे। नेक्स्ट डे और वाइफ का फीवर कम हो गया और स्वेलिंग सबसाइड हो गई, यूरिन आने लगी। डॉक्टर साहब बड़ा खुश हो गए कि तीन महीने निकाल रहे हैं। और थर्ड डे मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं डॉक्टर साहब, और थर्ड डे उन्होंने मेरी छुट्टी कर दी दोपहर में। मैं घर आते आते पाँच बज गए होंगे और एकदम ध्यान आया हमें और वाइफ को कि GURUji ने आज तो बुलाया था। हमने नहाया और सारी रिपोर्ट कलेक्ट की और GURUji के दरबार में पहुँच गए। सुनिए आप कल्पना करिए क्या है GURUji, और जब अपने पे पड़ती है तब समझ आता है कि क्या है भगवान, क्या है GURUji. और आप देखिए वो रिपोर्ट लेके हम GURUji के पास, और मेरी वाइफ जो मैं सोच रहा था इसका ऑपरेशन होगा, थर्ड डे मैं अकेला जा पाऊंगा GURUji की, जो GURUji ने जो कहा वो GURUji ने किया। GURUji ने कहा था दोनों को आना है, हम दोनों वहाँ पहुँचे और GURUji ने जैसे ही हमारी रिपोर्ट रिपोर्ट देखी और GURUji बोले बता कहाँ तेरी वाइफ का ऑपरेशन किया है। मतलब मेरी वाइफ से बोला कि कुर्ता हटा के दिखा कहाँ तेरा ऑपरेशन हुआ है, सीरियसली एकदम। मेरी वाइफ बोली कि GURUji आपकी कृपा से मेरा ऑपरेशन तो नहीं हुआ, बट हम दोनों वर्किंग हैं और इस तरह हम डेली परेशान नहीं हो सकते। GURUji का एकदम चेहरा चेंज हो गया, मेरी जैसे कुछ रेज, कुछ कृपा GURUji ने मेरी वाइफ की तरफ डाली और बड़ी जिम्मेदारी से GURUji ने बोला आज के बाद डॉक्टर अपनी ड्यूटी करेगा, तू अपनी ड्यूटी करेगी, जिस दिन तेरी डिलीवरी होगी उस दिन भी तू ड्यूटी करने जाएगी और आज से स्टोन की कोई बात नहीं होगी। और आप कृपा देखिए कि उसके बाद मेरी वाइफ को की कृपा जो मेरी वाइफ ने खुद दस साल बियर किया, वो GURUji की कृपा देखिए, महसूस करिए कि आप GURUji ने उसके बाद आज तक मेरी वाइफ ने वो स्टोन कहाँ है ये भगवान परमात्मा जानते हैं। अब जैसा GURUji ने कहा था कि तुम आखिरी डेट तक अपनी प्रेगनेंसी में जाओगे हॉस्पिटल, मेरी वाइफ उस समय हरिनगर से बताइए नज़र पड़ जाती थी और मैं वीआईपी ड्यूटी में ना मेरे आने का टाइम ना जाने का टाइम। और GURUji की मेहर देखिए, कृपा देखिए कि बीस पच्चीस तारीख के आसपास मेरी वाइफ को लगा कि सर्जरी से मेरे को डर लगता है और मैं जाके GURUji से कृपा मांग के आऊँ, मेहर मेहर मांग के आऊँ कि मेरी नॉर्मल डिलीवरी हो। और GURUji की कृपा देखिए कि क्या GURUji की मेहर है। जब मेरी वाइफ, मैंने जैसे बताया GURUji को फेस करना बहुत आसान नहीं था, GURUji की मेहर से मेरी वाइफ ने मेरे को पीछे बुलाया जहाँ पे डीजे अंकल सरदार जी चलाते थे डीजे, और मैं गया और GURUji की नज़र पड़ गई। GURUji कहते थे जो मैं आपसे शेयर कर रहा था वो है बात। लाखों लोग मेरे पास आते हैं, ये बहुत छोटी बात है। मैं किस किस को देखता हूँ, guruji किस किस को देखते हैं, ये बड़ी बात है। guruji की मेरे पे नज़र पड़ गई, guruji ने मेरे को बुलाया, क्या डॉक्टरी कर रहा है वहाँ अपनी वाइफ के साथ? मैंने कहा जी डॉक्टरी नहीं कर रहा guruji, मेरी वाइफ को डिलीवरी होने वाली है, ड्यू है टाइम, तो वो चाहती है, आपको पता है वो डरती थी इसलिए स्टोन का ऑपरेशन नहीं कराया, वो चाहती है कि उसकी नॉर्मल डिलीवरी हो, सिजेरियन ना हो। guruji बोले तू मेरा वकील है? मैंने कहा नहीं। कहते फिर दस लेगी अपने आप। मैंने guruji को, स्वीटी को बताया, वो guruji के सामने खड़ी हुई। guruji बोले हाँ भाई डॉक्टर बता क्या की दिक्कत है। मेरी वाइफ ने बताया कि जी guruji आपको पता है वो स्टोन की आज तक मेरे को दिक्कत नहीं हुई। तो guruji बोले देख ले तेरी डॉक्टरी फेल कर दी, तेरी डॉक्टरों की डॉक्टरी फेल कर दी है। और वो मेरी वाइफ बोली कि इसीलिए guruji आज हम आए हैं कि मैं चाहती हूँ कि मेरी नॉर्मल डिलीवरी हो, मेरे को ऑपरेशन से बहुत डर लगता है, इसीलिए मैंने स्टोन का ऑपरेशन नहीं कराया था। guruji एकदम शांत हो गए। guruji बोले ना तेरा तो सिजेरियन होगा, तुम डॉक्टर्स लोगों के पेट काटते हो, उनसे पैसे कमाते हो, अब खुद फील करो कि कैसे लगता है पेशेंट्स को। और guruji बोले छुट्टी, जैसी छुट्टी बोलते थे फिर आप रुक नहीं सकते। मेरी वाइफ थोड़ी आगे बढ़ी, guruji ने क्या उसकी मती पे डाला, क्या उसकी मती पे बैठे। मेरी वाइफ पलट के आई guruji के पास और बोली guruji मैं बहुत ही श्रद्धालु हूँ, बहुत मन से आपकी सेवा करती हूँ, आज तक मैंने कोई काम मना नहीं किया, मैंने अपनी जीवन में कोई इलीगल अबॉर्शन या इलीगल सिजेरियन नहीं किया। और guruji ये सुनते ही बोले, हंसने लगे। guruji बोले जा ब्लेस कीता, तेरे नॉर्मल डिलीवरी होगी और मेल मुंडा होगा, मुंडा होगा। आप देखो guruji की मेहर, मेल और फीमेल से तो हमें कोई वो ज़्यादा लालच नहीं था, फर्स्ट डिलीवरी थी। आप देखिए 30 जून डिलीवरी का टाइम आ गया। मेरी वाइफ जैसे मालिक ने कहा था अपनी ड्यूटी करके 4 बजे आई और 6-7 बजे मेरी वाइफ के पेन होना शुरू हो गया। हम लोग बगल में ही जनकपुरी में कपूर हॉस्पिटल था, वहाँ पे वाइफ दिखा रही थी प्राइवेट में, तो हम लोग वहाँ लेके पहुँच गए। अब आप देखिए guruji की मेहर देखिए, कृपा कैसे चालू होती है। कम से कम मेरे 100-150 दोस्त डॉक्टर वहाँ आ गए guruji की मेहर से। कुछ guruji की संगत भी थी और guruji की संगत आपके अपने रिश्तेदारों से ज़्यादा बड़ी आपके साथ काम कर सकती है अगर वो guruji को दिल से और ईमानदारी से मानती है। और बहुत सारे डॉक्टर्स मेरे पर दबाव देने लगे वहाँ के कि सिजेरियन के लिए तू कंसेंट दे, और वो डॉक्टर भी आ गई, डॉक्टर कपूर, और वो जो सर्जन था वो भी कि डॉक्टर साहब ये बच्चे की नब्ज़ कम हो रही है, ये हो रही है। जो मैंने अभी आपको स्वरूप दिखाया था, पर से निकाला और guruji से बात की। guruji आपने कहा था आप लोगों को मेरे द्वारा blessing भेजते हो, मेरे को लोगों के घर ब्लेस करने भेजते हो, आज मेरी अपनी वाइफ का सवाल है, सिजेरियन नहीं होना चाहिए। बस मैंने इतना बोला और इतनी देर में डॉक्टर्स ने मेरे को अंदर बुलाया और मैं अंदर गया और मैं देख के सन्न रह गया कि वो जो सिजेरियन करने के लिए मेरी वाइफ का जो गायनकोलॉजिस्ट था और सर्जन था वो निक चाकू लगाने वाला था और उस चाकू लगाते ही वो नॉर्मल डिलीवरी हो गई थी और वो दोनों बिल्कुल सन्न खड़े हुए थे। हम दो डॉक्टर, वो डॉक्टर नौ महीने से मेरी वाइफ को दे रही थी, देख रहे थे वो लोग, बट भगवान ने उनकी सारी डायग्नोसिस बदल दी और वो डॉक्टर मेरे से बोले कि डॉक्टर साहब मैंने लास्ट प्रयास किया। आप देखिए स्कैल्पर मेरी वाइफ के ऊपर, ये कल्पना करिए सीन की कि किस पल guruji आपकी मदद करने वाले हैं, जब आप सबसे ज़्यादा उन पर ट्रस्ट करने वाले हैं, सबसे ज़्यादा झुक के उन पर अपना होशो हवास में पूरे वजन के साथ guruji को मानने वाले हैं। और वो नॉर्मल डिलीवरी मेल चाइल्ड जैसे guruji ने किया था, मालिक की दया देखिए हुआ। और हम सब डॉक्टर्स, उन डॉक्टर्स से हमारा इतना रिलेशन हो गया कि वो डॉक्टर्स को भी लग गया कि इनके साथ कुछ अद्भुत शक्ति काम कर रही है, और वो उस डिलीवरी के पैसे लेके राजी नहीं थे। सोचिए हमने कुछ उनको, अ, लिफाफे में रख के दिए कुछ उस हॉस्पिटल के नाम से, और कैसे मालिक ने कृपा की। और हम जब guruji के पास आए और आते रहे और कैसे guruji कृपा होती रही। और उसके बाद जैसे ही मुश्किल से छः महीने निकले थे, guruji कहना शुरू कर देते थे, यार डॉक्टर तू एक मुंडा और ले ले। और मेरी वाइफ कभी-कभी जब जाती थी तब guruji कहते थे नहीं, guruji उसको सेवा के लिए लगाए रहते थे, उससे मिल ले, उससे मिल ले, उससे कहना ये, या कभी सेवा होते थे तब बुलाते थे। और वो शांति में अपना गायनी का काम करते हुए करती थी। तो हम लोग कहते थे guruji अभी तो ये बच्चा छोटा है, हम दोनों वर्किंग है, बहुत ठीक है। बट guruji एक बार बहुत सीरियस हो गए, कहीं शादी थी पश्चिम बिहार में, सबको कुछ कुछ प्रसाद अपने हाथ से खिला रहे थे, हमारे गले में और स्वीटी के गले में हाथ डाल के हम सबको भी, हमें लीची प्रसाद और गुरु स्वीटी को कुछ खिलाया, और गले में हाथ डाल के बोले कि आज तू एक मुंडा मांग ले, नहीं तो तेरे को दो लेने पड़ेंगे। और हंसते हुए चले गए। सब संगत से मिल रहे थे, शादी में बहुत मस्ती करते थे, अपने हाथ से शादी के कार्ड देते थे। उस शादी में पहुंचना होता था आपको, मालिक भी, भगवान भी, guruji भी उस शादी में आते थे। और क्या कल्पना करिए कि क्या सीन रहता होगा और कैसे guruji blessing करते थे, वो उनकी अद्भुत लीलाएं हैं। और उनकी कृपा से हम लोग ये सब बात भूल गए और उन चीज़ को गंभीरता से नहीं ले पाए, guruji से नहीं मांग पाए। और मीन टाइम कुछ दिनों बाद मैंने देखा हमारी वाइफ प्रेग्नेंट हुई और वो ट्विन प्रेगनेंसी थी, और इसको कार्डियक प्रॉब्लम रहती थी, पीएसबीटी, और अभी भी है ट्विंस की प्रेगनेंसी से पहले से। तो हम बड़े परेशान हो गए कि ये कैसे आगे बात चलेगी। और उस कृपा के अंतर्गत guruji की मेहर देखी, हम guruji के पास पहुंच गए। guruji बोले, अल्ट्रासाउंड भी नहीं देखा guruji ने, <laughs> देखिए कैसे अंतर है हम ये। guruji बोले अब तेरी डॉक्टरी फेल है, तेरे को टाइम दिया था और तूने जब एक नहीं लिया अब तेरे को दो लेने पड़ेंगे। <laughs> हम लोगों ने कहा guruji ये तो एक प्रेगनेंसी में ही परेशान रही, इतने नौ महीने आपने देखा ही। बोले कुछ नहीं सुन रहा, वो प्रेगनेंसी तो ठीक है, इस प्रेगनेंसी में ये बेड रेस्ट पे आने वाली है, इसकी डॉक्टरी गायब होने वाली है, तू बहुत परेशानी में आने वाला, पर चिंता मत करना, मैं तेरे साथ हूँ, एबॉर्शन कराना मत गलती से। वही हुआ, हमने खूब डॉक्टरी समझाई GURUji को कि ऐसे एक बच्चे को एमनियोसेंटेसिस से हटा देते हैं। GURUji ने कुछ नहीं माना, बोले खबरदार ऐसा कुछ किया तो तेरा आना बंद कर देंगे यहाँ। और वो चलती रही टाइम और पूरा मेरा चीज़ें चलती रहीं। और GURUji की मेहर देखिए, कृपा देखिए कि मेरी वाइफ का जैसे कहा था, मेरी पाँच छः महीने में मेरी वाइफ बिल्कुल बेड रेस्ट पे आ गई। और डॉक्टर अशोक खुराना जो डिफेंस कॉलोनी में है, सर के पास हम वाइफ को लिटा के कार में जाते थे। GURUji का जिससे मैंने आपको बताया काम है, उसकी मती पे बैठ जाते हैं। डॉक्टर अशोक खुराना से GURUji ने कैसे कृपा की और उनकी मेहर देखिए। जब जब मैं गंगाराम एम्स में मैंने वाइफ को अपना एक एडमिशन का ऑलरेडी एडवांस डिपॉजिट कर दिया था, और गंगाराम में जब जब मैं जाता था तो वो डॉक्टर्स कहती थी डेथ ऑन टेबल और death of the child out of two, आपको ये कंसेंट लिख के देनी पड़ेगी डॉक्टर साहब। अचानक ये सब चलता रहा प्रक्रिया। और GURUji ने एक दिन कृपा देखी है कि जैसे मैं क्या करता था, वाइफ को लिटा के ले जाता था, अल्ट्रासाउंड करा के घर छोड़ देता था और शाम को डॉक्टर साहब से रिपोर्ट ले लेता था। बट एक दिन जब समय ये नज़दीक आया, जो मेरे ट्विंस पैदा हुए 26 अगस्त 2007 को, और आप 24 तारीख की बात देखिए, 24 अगस्त 2007 में मैं डॉक्टर साहब को अल्ट्रासाउंड कराने गया। हर 6-7 दिन में वो थ्री डी अल्ट्रासाउंड करते थे। कितनी मेहर है मालिक की उन पर, और किस किस पे आपसे मेहर कराएंगे ये भी उनका शुक्रिया। और गुरु की मेहर देखिए, कृपा देखिए कि गुरु जी की मेहर और कृपा से, गुरु जी की मेहर और कृपा देखिए कि कैसे उनकी बहती है। वो जब हम डॉक्टर अशोक खुराना ने अचानक, मेरे पास तो अभी इस टाइम था 1-2 महीने, प्री मैच्योर प्रेगनेंसी, डॉक्टर साहब बोले कि अभी अर्जेंट में इनको ले जाना पड़ेगा गंगाराम हॉस्पिटल। तो मैं डर गया क्योंकि एक आईसीयू में बच्चे का 15,000 रुपये लगता है, 2 के 30,000, एक महीने के 9 लाख रुपए। मैं सैलरीड होके इतने पैसे नहीं थे, तो मैं बहुत डर गया और वहाँ से चलने लगा। डॉक्टर साहब बोले इनके बच्चों का वेट कम हो रहा है, तू अर्जेंट जहाँ मैं बात करता हूँ डॉक्टर से। और जितनी देर में पहुँचा, डॉक्टर साहब का फ़ोन आया कि तुम डॉक्टर साहब से बात हो गई है और तुम गंगाराम हॉस्पिटल पहुंचो, वहाँ पर क्या नाम है, गायनी डिपार्टमेंट में, और वहाँ तुम्हें डॉक्टर कमल गुजराल मिलेंगी। अब मैं बेवन से चलता जा रहा हूँ, पहुँच गया, और जितनी उन वहीं की डॉक्टरों ने डराया था, कमल गुजराल मैडम को सारी डॉक्टर साहब हिस्ट्री बता चुके थे। मालिक कैसे कृपा करते हैं। मैं वीआईपी ड्यूटी में था और कमल गुजराल मैडम ने बोला कि डॉक्टर साहब कोई ज़रूरत नहीं है, 3 दिन बाद आना, गंगाराम में सिर्फ पैसे जमा जमा कराने होते हैं, यहाँ रुकने की भी ज़रूरत नहीं है, और अपने बच्चे को लेके जाना। मैंने मैडम को खूब समझाया कि मैडम इनको ये प्रॉब्लम है, पीएसबीटी है, ये है वो है। जैसे GURUji उनकी मती पे बैठ गए हों, वो इतना मदरली एकदम मेरे को और मेरे वाइफ की तरफ देखने लगी कि तू चिंता मत कर, सब अच्छा होगा। और कहीं भी उन्होंने कोई नेगेटिव बात नहीं की। तो मैं मैं मेरे को बहुत शुक्रिया हुआ, वाइफ को बहुत शुक्रिया हुआ कि जैसे GURUji की बात याद आई कि उन्होंने कहा था बहुत सारी दिक्कत आएंगी बट मैं तेरे नाल रहूँगा, और वैसे ही GURUji हमें साथ रहे थे, सम, संभाल रहे थे। और मैं गया, डॉक्टर जो वहाँ पे के, के, के एस राव थे उस समय चेयरमैन, और डॉक्टर डी एस राणा जो अब चेयरमैन है वो उस समय सेक्रेटरी थे। मालिक की दया देखिए कि कैसे GURUji ने कृपा की और हमें कुछ पैसे ऐसे भी जमाना करना भूल गए क्योंकि सब लोग मेरे को जान रहे थे और हम अपने काम में लग गए। मैडम आई, मैडम ने डिसाइड किया कि सुबह नॉर्मल डिलीवरी कराएंगे आठ, आठ बजे, छब्बीस तारीख को सुबह, एक दिन रेस्ट करके फिर उनको। तो संडे था वो, आज भी मेरे को ध्यान है, सब ओटी बंद थी, उन्होंने इमरजेंसी ओटी खुलवा के रखी और सुबह सुबह मैडम मेरे पास आ गई। मैं बड़ा डर गया, मैं नीचे फीमेल बाथरूम था तो मैं दूसरी जगह सोया था, तो मैं वहाँ से आया। मैडम बोली डॉक्टर अनिल मैंने डिसाइड किया कि ये दोनों बच्चे प्रीसियस प्रेगनेंसी है और एक बच्चे को तो हम निकाल लेंगे नॉर्मल डिलीवरी से, लेकिन दूसरा बच्चा कितनी देर में आएगा, इसलिए हमने डिसाइड किया कि हम सिजेरियन करेंगे। इतने साल बाद ये प्रेगनेंसी हुई है, मेरे बच्चों में गैप सात आठ साल का है, बड़े बेटे और ट्विंस में, और तो हम इसको चांस नहीं लेंगे। हमें लगा कि ये प्राइवेट हॉस्पिटल है तो अपने पैसे बनाने के लिए सिजेरियन करना चाह रहे हैं और इस वजह से हमने कंसेंट नहीं दी। और हम जितनी देर सोचते हैं वो उन्होंने बोला ठीक है तुम नहा के आओ, और वो डॉक्टर साहब अपनी मालिक देखी उनकी मती पे बैठ गए थे GURUji, और वो अपनी जिम्मेदारी से बिना कंसेंट के ओटी ले गई और उन्होंने सिजेरियन कर दिया। और मैंने दोनों बच्चों को हाथ में लेके उन्होंने कॉल कराई और मैं भागता हुआ ऊपर गया। मैंने देखा दोनों बच्चे उनके हाथ में, और मैं उस दृश्य को कभी भूल नहीं सकता। मैं बहुत तेज़ तेज़ चिल्लाने लगा डॉक्टर साहब से, और उन्होंने बोला वैसे तू परेशान किस लिए? तो मैंने कहा कि मैडम मेरे पास पैसे नहीं हैं इनके आईसीयू के लिए, मैं अभी किसी कीमत पे इनकी डिलीवरी नहीं करा सकता था और मैं कुछ दिन यहाँ रखना चाह रहा था। बोली इनके वेट कम हो रहे थे, इन्हें दिक्कत हो जाती, ये परेशानी में आ जाते, और तुमने अपनी परेशानी बताई तो मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि हम सब लोग भी शॉक्ड हैं कि ये बच्चे प्री मैच्योर होके इन्हें कोई ज़रूरत नहीं है आईसीयू में, हम इन्हें अभी थोड़ी देर इंक्यूबेटर में रख के तुम्हें दे रहे हैं, तुम लोगों को इनको केयर करना है। मालिक की दया देखिए। और उन उनमें जब बिल बना और हमने दो घंटे बाद बच्चे दिए तो हम लोग उन्हें कॉटन से दूध पिलाते थे। सोचिए जो मेरे बच्चे अब वो आपके सबके आशीर्वाद और GURUji की असीम कृपा और मेहर से एट्थ में आ गए हैं और धौला कुआं में स्प्रिंग डेल स्कूल में पढ़ते हैं। आप मेहर देखिए मालिक की कि उनके बच्चे कैसे स्ट्रांग हैं, कैसे GURUji की कृपा है और कैसे वो अद्भुत शार्प हैं। ये कितनी अद्भुत लीला है उनकी। और उस कृपा के तहत देखिए आप, जब हम बिल के लिए नीचे गए तो पता चला कि वो मेरे को चेयरमैन साहब से मिलना है। तो मैं चेयरमैन साहब से मिलने गया कि शायद कुछ पैसे कम करवाने के लिए इनसे बात करूंगा। चेयरमैन साहब ने जब बिल मेरे हाथ में दिया तो I was shocked. वहाँ डॉक्टर्स का बिल जीरो जीरो, अस्पताल का बिल जीरो जीरो। मैं एकदम मन ही मन रोने लगा कि मैं forty thousand rupees S B I से निकाल के अपनी जेब में रखता था। मैंने सर से कहा कि सर ये तो आ, मैंने आप सबके लिए बहुत गलत सोचा, I am sorry. बोले डॉक्टर साहब सबने डिसाइड किया है कि ये गंगाराम में एक अद्भुत लीला घटी है कि प्री मैच्योर बच्चे आईसीयू नहीं गए हैं, तो हम ये सब बच्चे अब आईसीयू गंगाराम के हैं, तो we will not charge anything. मैंने बताइए उस ट्रस्ट में कुछ पैसे लिफाफे में बंद लिफाफे में डाल के देखिए। GURUji देखिए आपकी किस लेवल तक मदद करते हैं, किस लेवल तक आपकी कृपा करते हैं। बहुत सारे सत्संग और हैं, मैं चाहता हूँ कभी और आप सबके साथ जुड़ के पूर्ण रूप से फिर से और GURUji की सेवा का और GURUji की चर्चा का व्याख्यान करेंगे। हम आज इस GURUji के महीने में, GURUji का समाधि दिवस है, 31 मई 2007 में GURUji ने समाधि ली थी। मैं सबके लिए प्रेयर करता हूँ कि GURUji हम सबकी जो परेशानियाँ हैं, दुख हैं, कष्ट हैं, ये जो अभी देश में कोरोना की परेशानी आई हुई है, इस सब को, सबकी गलतियाँ माफ़ करते हुए सब पर कृपा करें, सबको रास्ता दिखाएं और सबको सहज भाव से जोड़े रखें और हम सब भी GURUji से बहुत सहज भाव से जुड़े रहें। ऐसी GURUji से प्रार्थना और कामना के साथ मैं अपना सत्संग यहाँ पर समाप्त करता हूँ और फिर दोबारा मौका लगा तो हम आगे करेंगे। आपका, GURUji का और सबका वही जो मैं कहता हूँ ग्रेटिट्यूड, शुक्राना, उनका सिर्फ शुक्राना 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 करते रहें, GURUji से जुड़े रहें, कोई रिग्रेट ना करें। GURUji को प्यार से, GURUji हमारे इतने दयालु हैं, आप जो भी घर में बनाते हैं चाय पानी जल, वो सब हम GURUji को भोग के रूप में यूज करके और ग्रहण कर सकते हैं और GURUji की कृपा को महसूस कर सकते हैं। और आप GURUji की इस कृपा को इस हद तक महसूस करिए कि GURUji आपको कैसे कृपा करेंगे, इस चीज़ की आप कल्पना बदलती जाएगी। आप आगे जो जो सोच रहे हैं वो चीज़ें आपको एकदम सब बदलती हुई नज़र आएंगी और GURUji को जब आप अपने साथ जोड़ लेंगे तो आपको उन सब चीज़ों में, अपने कामों में वो शक्ति महसूस होते हुए नज़र आएगी और आपको उनकी कृपा महसूस होगी। GURUji हमारे साथ कल भी थे, आज भी हैं और कल भी रहेंगे। इस पूरे विश्वास के साथ हम उनसे जुड़े रहें और कोई भी हम रिग्रेट ना करें, कोई दुख महसूस नहीं करें, किसी से कंपेयर ना करें। जो सबसे बड़ी बात है, हम GURUji से कोई कंपेयर ना करें कि इसको ये कृपा ये पहले क्यों मिल लिया, हम नहीं मिले। कोई कंपेयर नहीं करिए, कोई रिग्रेट नहीं करिए। आप अपनी अपनी डोर, अपने अकाउंट, अपने स्पिरिचुअल अकाउंट को बढ़ाइए, अपनी शुक्रिया करिए, अपने GURUji को नमन करिए, GURUji को प्यार करिए, GURUji को उनकी कृपा को महसूस करिए। इस प्रार्थना और इस GURUji से आप सबके लिए भी दुआ करते हुए मैं GURUji से जो मेरा रिलेशनशिप है कि GURUji ने कभी मेरा कोई काम मना नहीं किया, मैंने GURUji का कभी कोई काम मना नहीं किया। इस प्रार्थना के साथ GURUji सब पर कृपा करें और सब पर उनकी कृपा मेहर बरसती रहे। फिर दोबारा हम आपके साथ आएंगे और अच्छे कुछ और SATSANG SHARE करेंगे। और इस प्रार्थना के साथ JAI GURUji और सभी को हमारा GURUji से प्रणाम और GURUji की प्रार्थना स्वीकार और GURUji हम सबकी प्रार्थना स्वीकार करें। ऐसी भाव के साथ आज के लिए समाप्त और JAI GURUji.